Jaideep भाई कैसे हो?
ठीक हूँ, thank you, thank you
Welcome back. तो जैसे अभी हम बात कर रहे थे India Israel का, आपका जो पीएचडी का टॉपिक है, नॉट India but Israel में स्टेट एंड religion का क्या रिलेशनशिप है, uh, ये हमेशा इंटरेस्टिंग रहता है क्योंकि इंडिया में जो क्वेश्चंस हम आजकल रेज कर रहे हैं और पिछले सात सत्तर सालों से जो बातें चल रही हैं वो रिजॉल्व नहीं हुई हैं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
जबकि हम अगर Israel की बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि ये इंडिया की बात हो रही है, Israel की बात हो रही है, क्योंकि काफ़ी जो क्वेश्चंस हैं सिमिलर हैं स्टेट से religion के।
हम्म।
आ, ये डिफरेंस जो है कहीं ना कहीं, मतलब एक तो उन्होंने जो पर्सिक्यूशन झेला है 2000 सालों तक, उनके पास उनका देश नहीं था, आ, उनको बाहर रहना पड़ा एग्जाइल में, और इंडिया का ये है कि 1000 साल तक विदेशियों का राज रहा।
हम्म। हम्म।
तो इसके इस संदर्भ में अगर बात करें तो कि, कितना आपको डिफरेंस मिलता है, या उनके अगर शुरुआत से बात करते हैं कि उन्होंने ऐसा क्या किया जब देश बन रहा था 1948 में, Israel को इंडिपेंडेंस मिला, वहाँ पे इनका एक नया कंट्री पहली बार मिला, स्टेट मिला, तो उसमें क्या डिस्कशंस हुए थे, क्या ऐसी जो बातें हम आज कर रहे हैं विभिन्न विभिन्न टॉपिक्स पे, माइनॉरिटीज़ पे, इन पे आ, कैसा स्ट्रक्चर होना चाहिए स्टेट का, तो क्या उस समय क्या उनका सोच था, उनके फाउंडिंग फादर्स का क्या सोच था?
देखिए, अभी ये जो सवाल है आपने पूछा, ये बहुत लंबा जवाब होगा इसका, क्योंकि हम एक ही पीरियड में आइसोलेट नहीं कर सकते। जूइश संस्कृति जो है, परंपराएं जो है, वही मेंटेन किए जा रही है, और अभी उनकी 2000 साल की ट्रेडिशंस है और एक्सपीरियंस, हिस्टोरिकल एक्सपीरियंस भी है, वो उसको मायने में रखते ही ये डिसीजंस लिए हुए हैं, तो आइसोलेट नहीं कर सकता। लेकिन एक समरी कहूँ तो आ, एक बात मैं कहूँगा कि जूइश कम्युनिटी एकदम सेल्फ अवेयर थी।
हम्म।
मतलब हाँ, बिल्कुल डिस्कशंस थे, डिबेट्स थे, what does it mean to be Jewish, अभी ये ऐसा कर रहा है और मैं ऐसा कर रहा हूँ, वो जूइश है कि नहीं, मैं जूइश हूँ कि नहीं। आ, कई लोग छोड़ के चले गए, मतलब religion नहीं छोड़ा तो कल्चरली छोड़ के चले गए, बोले भाई यार ये नहीं करना है, हमें इतनी परसिक्यूशन हो रही है 2000 सालों में। सो ये सब हुआ है। लेकिन जो भी है, उनकी अवेयरनेस बहुत थी।
हम्म।
उसके दो वजह हैं, एक है सेल्फ अवेयरनेस है, दूसरी बात है कि इनको असिमिलेट करने कभी दिया ही नहीं।
हम्म। बाहर
क्रिश्चियन यूरोप जो है, वेर वेरी क्लियर, आप क्रिश्चियन नहीं हो। तो इफ ऐसा कोई बच्चा है जिसको पता नहीं है जूइशनेस मतलब क्या होता है, उसको बता दिया जाएगा भाई माँ बाप या फिर बाहर वाले, कोई ना कोई बताएगा ही पक्का, तो एस्केप ही नहीं है। इसी वजह से एक तरह एक तरीके से उनकी आइडेंटिटी मजबूत हो गई, क्योंकि असिमुलेट करने कभी दिया ही नहीं उनको।
हम्म।
सो जब इन लोगों को अभी एक देश बनाना चाहिए था, बोले ठीक है, हमें आ, एक Jewish state चाहिए जहाँ पे जूइश लोग रह सकते हैं। लेकिन इसमें बहुत डिबेट्स भी हैं, बहुत ट्रेंड्स भी हैं इनके आइडियोलॉजीज में। आ, कई लोग कहते हैं कि Jewish state का मतलब क्या है, मतलब एक स्टेट है जहाँ पे मेजोरिटी जूइश है तो स्टेट जूइश बन गया क्या?
हम्म।
कई लोग कहते हैं नहीं नहीं स्टेट को जूइश होना चाहिए। तो कई लोग कहते हैं अबे स्टेट को जूइश होना चाहिए, थियोक्रेसी हमें नहीं चाहिए बाबा, ये सब नहीं चलेगा। तो काफ़ी ऐसे डिबेट्स थे उनके। लेकिन जो भी है पहले पहले पहला पॉइंट ये है कि फेयरली अवेयर थे, लाइक वो ऑब्वियसली डिटेल्स में डिफर होंगे कि अभी उपवास सैटरडे को करेंगे या फ्राइडे को करेंगे, छः बजे शुरू करेंगे या पाँच बजे शुरू करेंगे, ये सब छोटे मोटे डिबेट्स होते हैं। लेकिन फंडामेंटल प्रिंसिपल्स जो है उनके काफ़ी क्लियर थे। आ, इसका मतलब ये नहीं कि कोई चैलेंज नहीं करेगा, आर्ग्यूमेंट्स थे, लेकिन ज, आ, क्या कहते हैं ना, अंग्रेजी में कहते हैं ना, me against my brother, me and my brother against my cousin, me my brother my cousin against कोई बाहर वाला।
हम्म।
तो इस तरीके से बोलेंगे ठीक है तू शायद पक्का जू ना सही, लेकिन वो तो बाहर का है ना, तो उसके खिलाफ हम साथ में कोऑपरेट कर सकते हैं। तो ये इनका बिगेस्ट एडवांटेज ये था।
हम्म। लेकिन जैसे मैं मतलब इंडिया में भी ये बात हुई थी, हालांकि ये बात माइनॉरिटीज जो रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने ज़्यादा उठाई थी कि क्योंकि स्टेट में, देश में ज़्यादातर हिंदू हैं तो हिंदू मेजोरिटी करेक्टर अपने आप हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
लेकिन फिर भी ये डिसाइड किया कि नहीं, हमको सेक्युलर स्टेट बनना है। सभी का एक मेजोरिटी का ये ओपिनियन था, जो लीडर्स थे, एलिट्स थे, तो उनका ये ओपिनियन था कि हमको सेक्युलर स्टेट तो क्लियर है, इसमें ज़्यादा डिबेट होगा, ठीक है, डिबेट हुआ भी, पर ये इन्हीं बातों पे हुआ कि इंडिया नहीं भारत नाम होना चाहिए, इन सुपरफिशियलिटीज जो हम बोलते हैं।
हाँ।
तो क्या यू मतलब Israel में ऐसा कुछ नहीं था क्या? उनको पहले से ही ये था कि क्लियर था कि हमको सेक्युलर स्टेट नहीं, हमको Jewish state चाहिए?
उनका सेक्युलर, जहाँ तक मैंने देखा है सेक्युलर नाम शब्द आया ही नहीं वहाँ पे। आ, आप आ, कई लोग मानते हैं कि Zionism का बिगिनिंग है, उसमें डिसएग्रीमेंट्स हैं, स्कॉलरली डिसएग्रीमेंट है, लेकिन कई लोग मानते हैं कि Zionism का बिगिनिंग है थियोडोर हर्ज़ल का डियर यूडनस्टाट, जर्मन में लिखा हुआ किताब द Jewish state. तो और थियोडोर हर्ज़ल सेक्युलर मतलब नॉन रिलीजियस था खुद अपने पर्सनल लाइफ में दे, देखा जाए तो वो कहता था अबे यार ये जूस मुझे अच्छे नहीं लगते, मेरे अपने फ्रेंड्स हैं, ये जूइश कम्युनिटी के फ्रेंड्स मुझे अच्छे नहीं लगते, ऐसा कहता था।
हम्म।
तो ऐसे आदमी ने एक किताब लिखा द Jewish state करके, सेक्युलर स्टेट कभी नहीं लिखा उसने, ये मैं कह रहा हूँ।
हम्म।
लेकिन Jewish state हो, हो भी तो आप उसका जूडनस्टाट तो है ही, दूसरी एक और है उसकी आल्ट नॉय लैंड करके एक किताब है, उसमें भी आप देखिए काफ़ी जो अभी लोग शायद कह सकते हैं सेक्युलर वैसे ही था।
लेकिन वही मैं कह रहा हूँ क्योंकि अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे तो इतने जो ओपनली हिंदू आइडेंटिटी को बिलीव करने वाले थे, उनके रिचुअल्स में बिलीव करने वाले थे, जैसे महात्मा गांधी, वो तो वो खुद ये चाहते थे सेक्युलर स्टेट बने, लेकिन वहाँ पे अगर बात करें तो वहाँ पे तो सेक्युलर लोग भी ये चाह रहे हैं कि Jewish state बने।
हाँ। हम्म हम्म।
ये क्या फंडा है?
बिल्कुल। देखिए अभी Israel में पहले चार कैटेगरीज हैं, सेक्युलर नॉन सेक्युलर नहीं, लेकिन वहाँ पे चार कैटेगरीज है। खरेदीम जो ऑर्थोडॉक्स अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स वैसे है, दाती विच इज़ रिलीजियस, मसोरतीम ट्रेडिशनल और खिलोनीम सेक्युलर, ऐसे चार डिविजन्स हैं।
हम्म।
तो अभी इवन जो सेक्युलर माना जाए आ, और या ट्रेडिशनल माना जाए, ये लोग आ, इनको एक रिस्पेक्ट है अपनी कल्चर ट्रेडिशन की।
हम्म।
आप बोलेंगे नहीं ये रैबाई जो बोल रहे हैं ये सब हम फॉलो नहीं कर सकते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं जूइशनेस को रिजेक्ट करूँगा। इसका आ, अभी ये ट्रेडिशनल रिलीजियस जो भी माना जाए, ये लोग भी आप देखिए Ben Gurion, कोई नहीं कहेगा कि Ben Gurion रिलीजियस था, है ना, आ, लेकिन उसके स्पीचेस देखिए, बाइबल को कोट करेगा वो, वो कल्चर, क्योंकि पहली गलती है बाहर वालों की, सोचते हैं कि जूइश जुडेइज्म एक religion है। अब किसी भी जू को पूछ लीजिए, जैसे कि हिंदू बोलते हैं ना, हिंदू धर्म है लेकिन एक कल्चर भी है, संस्कृति भी है, आ, वैसे ही जूस बोलते हैं। और एक बहुत अच्छा किताब है, लियोरा बटनित्स्की करके का स्कॉलर है, लिखा था किताब when Judaism became a religion. उसमें आर्ग्यूमेंट यही है कि ये यूरोपियन एनलाइटमेंट के टाइम पे इन रिस्पॉन्स इन लोग कई लोगों को to reduce the persecution Judaism को ऐसे पोर्ट्रे करना पड़ा जैसे कि एक religion है, ताकि बोल सके देखिए जुडेइज्म एक religion है और जैसे क्रिश्चियनिटी, और हम जूस बन सकते हैं, लेकिन हम जर्मनी के या इटली के या फ्रांस के या स्पेन के सिटीजन्स हैं, तो उसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है।
हम्म।
क्रिश्चियनिटी और स्पेनिश सिटीजनशिप कॉन्फ्लिक्ट नहीं है क्योंकि दोनों एक ही डोमेन में नहीं है। अब क्रिश्चियनिटी और इस्लाम क्लैश हो सकता है, दोनों धर्म है, दोनों religions है, कल्ट्स हैं, जो भी है, राइट, क्लैश हो जाएगा। लेकिन या, या फिर स्पेनिश एंड इटालियन क्लैश हो सकता है, लेकिन एक religion है और एक स्टेटहुड की बात है, क्लैश नहीं होगा। तो ये ये ऐसे बोल के प्रोसिक्यूशन कम करने के लिए कई लोगों ने पोर्ट्रे किया, जूस नहीं किया। देखिए ये धर्म है, ये कल्चर नहीं है, ट्रेडिशन नहीं है, एक नेशन नहीं है। लेकिन जो ट्रेडिशनल जूस थे कहते थे कि नहीं, परसिक्यूट 2000 साल से कर रहे हैं, करने दो, लेकिन हम अपनी पहचान नहीं खो पा खो, खोने के लिए तैयार नहीं है हम।
तो इसीलिए कई लोगों ने बोला नहीं ये धर्म है ठीक है, लेकिन और भी है, नॉट ओनली अ religion ऐसे।
हम्म।
तो ये मेंटेन करते थे, ये फ़र्क है। इसीलिए जो आप कह रहे हो ना सेक्युलर लोग भी रिलीजियस थे, कैसे हो सकते है, इसीलिए।
तो ये
लेकिन इंडिया में क्या है ना, पहले तो यार इंडिया में secularism का मतलब है, जहाँ तक मैंने देखा है को, कोई मतलब नहीं है, एंटी हिंदू है बस, इसका मतलब इतना ही है।
हम्म।
क्योंकि जैसे कि Israel में देखा है, Israel में अपने मदरसा है, Israel में मॉस्क है, अरबिक लैंग्वेज न्यूज़पेपर्स है, रेडियो स्टेशन है, सब कुछ है। लेकिन Israel को कोई बोलेगा नहीं कि क्या, लेकिन Israel सेक्युलर है, लेकिन Israel जूइश भी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ये ये थोड़ा समझाइए क्योंकि ये लोगों को कॉन्ट्राडिक्शन लगता है जिसमें कि सेकुलर भी एक स्टेट है और ज्यूइश भी है, ये कैसे हो सकता है? अगर मान लीजिए कोई बात कोई ऐसे बोले कल को कि एक हिंदू राज्य की स्थापना होनी चाहिए जो सेकुलर हो, तो लोग हंसेंगे, क्योंकि आज का जो हमारा अंडरस्टैंडिंग है secularism का इंडिया में वो थोड़ा डिस्टॉर्टेड है।
हम्म। हम्म। क्यों? पहले तो मेरा मानना है कि कोई ज़िंदगी में ऐसा एक भी, ज़िंदगी में नहीं, history में, इतिहास में एक भी ऐसा देश नहीं है जो सेक्युलर है, आज तक नहीं था आ, और अभी भी नहीं है।
हम्म। वेस्टर्न कंट्रीज ये इतने
कोई सेक्युलर नहीं है, कोई सेक्युलर नहीं है। आप secularism की अभी उसकी फिलोसफी में जाके झांक के देखिए, secularism मतलब जब मेजोरिटी 95% या 90% या 99% एक धर्म का होता है, सेक्युलर बनना बहुत आसान है क्योंकि हर कोई एग्री करेगा।
हम्म।
अभी मेरे देश में let us से कि 99.9% या 95% भी आ, एक ही धर्म के हैं, let us say they are all Shaivites, तो मैं बोलूँगा कि हम सेक्युलर हैं और हमारा नेशनल गॉड शिवा है, हो गया काम। हर कोई बोलेगा हाँ ये तो है ना, नॉर्मल है, दिस इज कल्चर, ये हमारी आ, कोई धार्मिक स्टेटमेंट नहीं है, क्योंकि सब एग्री कर रहे हैं।
हम्म।
जेन्युइन टेस्ट कब आती है? जब जेन्युइनली प्लूरलिज्म होता है। तो इस एंगल से देखा जाए तो Israel India ट्रूली एक दुनिया के लिए एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि 20% नॉन मेजॉरिटी पॉपुलेशन बहुत कम देशों में है। Israel की 20% मुसलमान, क्रिश्चियन, ड्रूज जो भी है, मेजॉरिटी मुस्लिम ओनली, बट India में भी the biggest minority is Muslims and the total minority रफली 20% है, कॉम्पोजिशन उतना ही है।
हम्म।
सो दिस, तो पहले तो सेक्युलर ये है ही नहीं मेरे uh, हिसाब से। दूसरी बात है कि सेक्युलर कैसे होते हैं, जैसे अभी सेक्युलर होने की ज़रूरत नहीं है। पहले तो ये शब्द ही मुझे प्रॉब्लम है, सेक्युलराइजेशन और secularism अलग है। सेक्युलराइजेशन एक प्रोसेस है, secularism एक आइडियोलॉजी है। आइडियोलॉजी से मुझे कुछ लेना देना नहीं है, नहीं चाहिए मुझे। सेक्युलराइजेशन क्या होता है? प्रोसेस है, यानी अब का कोई law नहीं हो सकता कि प्रधानमंत्री को हिंदू ही होना है, ऐसे ऐसे लॉज हैं, निकाल दिया जाए तो सेक्युलराइजेशन होता है। वो आपकी पब्लिक स्पेस में जो रिलीजियस रिक्वायरमेंट्स हैं कम हो रहे हैं at a very functional critical level.
हम्म।
अभी देखिए, आपको इंग्लैंड का राजा बनना है, एंग्लिकन ही होना चाहिए, वो कहाँ सेक्युलर होगा? नहीं है। ये जो सेक्युलर वेस्ट बोलते हैं ना, इनको कुछ पता नहीं है या फिर चेरी पिकिंग करते हैं इनका डेटा।
फ्रांस में फ्रांस में भी नहीं।
फ्रांस में भी नॉटरडाम में आग लग गया, फंड्स कहाँ से आ गए? प्राइवेट ने डोनेट किया, ठीक है, गवर्नमेंट ने भी आया, गवर्नमेंट ने भी पैसे डाले इसमें। क्यों? क्योंकि नॉटरडाम फ्रेंच कल्चर है। और मैं गलत नहीं कह रहा हूँ, नॉटरडाम फ्रेंच कल्चर है, लेकिन नॉटरडाम चर्च भी है, ये मैं कह रहा हूँ। दिस आइसोलेशन, ये सेपरेशन जो करना, करने की कोशिश करें लोग कि हाँ ये मजहबी बात है और ये क्या कहते हैं पब्लिक स्फीयर नॉन रिलीजियस है, ऐसे नहीं है। हर कोई अब देखिए एज ए पर्सन मेरी मॉरलिटी है जो भी है, बहुत लोगों के लिए मॉरलिटी religion से आती है, क्योंकि लोगों को टाइम नहीं है फिलोसफी पढ़ पढ़ के सोचने, सोच के कोई अपने आप कोई एक प्लेटफॉर्म बनाना। तो क्या करते हैं, देखिए मेरे पापा ने किया था, दादा ने ये किया था, उससे पहले मेरे पुरखों ने यही किया था, अब तक चल रहा है, 2000 साल 5000 साल से चल रहा है, ठीक है वही कर लेंगे। बहुत लोगों की मॉरलिटी वैसी रहती है, है ना, क्योंकि कितने लोगों को टाइम है, एरिस्टोटल ने क्या बोला, नीचे ने क्या बोला, कांट ने क्या बोला, शंकराचार्य ने क्या बोला, ठीक है अब बैठ के सोचो, मेमोनिडीज ने क्या बोला, अरे इसका ये एंगल क्या है, इतना टाइम नहीं है।
हम्म।
तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ वो एक रिलीजियस इम्पल्स जो है हर किसी में है, तो कंप्लीटली निकाल नहीं सकते।
हम्म।
तो ये मैं फ्रांस की एग्जाम्पल दे रहा हूँ, यही प्रॉब्लम है।
यूएस एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल माना जाता है secularism का।
अच्छा तो एक बात बताइए, प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में जो है क्या ये ये कैसे हो सकता है कि हर कैंडिडेट चर्च के सामने एक स्पीच देगा या चर्च में एक स्पीच देगा?
बट ज़रूरी नहीं है।
जरूरी नहीं है, लेकिन करता है ना, क्यों? क्रिश्चियन वहाँ पे जितना भी सेक्युलर है, ये रिलीजियस सॉर्ट ऑफ क्या कहते हैं,
बट पॉलिसीज़ में ऐसा कुछ नहीं है ना।
क्यों नहीं है? एक काफ़ी अच्छा बुक है religious impact on US foreign policy, William Inboden ने लिखा था, अभी दस साल हो गए वो किताब, दस पंद्रह साल हो गए लिख के, अच्छा किताब है।
हम्म।
religion एक्ट पक्का है, U S C I R F क्या कर रहा है?
हम्म।
तो ये ये आइडिया कि हम सेपरेट कर सकते हैं, मैं मानता ही नहीं हूँ। कर सकते हैं एट एन इंडिविजुअल लेवल, कई लोग जिनके पास टाइम है इतना पढ़ के ये सो, सोचने का, हाँ मैं ह्यूमनिस्ट हूँ क्योंकि मुझे पेट्रार्क का एस्थेटिक्स अच्छा लगता है, ठीक है, लेकिन कितने लोगों ने पेट्रार्क पढ़ा है? टाइम नहीं है लोगों को, तो ये भी सोचना पड़ता है। तो secularism तो पहले जब अब इंडिया और इसराइल की कंपेयर कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि इंडिया में तो secularism का मतलब ही जानते नहीं है।
हम्म।
इसराइल में ये नहीं कह रहा हूँ कि सब लोग कुछ पीएचडी वाले हैं, सबको समझ में आया, नहीं, लेकिन उनको कोई शर्मिंदा नहीं है कि हम जूइश हैं करके, बोले हाँ हाँ गर्व से कहेंगे हाँ हम जूज हैं।
हाँ।
अब शायद मैं चाहूँगा कि रिफॉर्म करना चाहिए, रैबाई को मुंह बंद रखना चाहिए क्योंकि मैं लिबरल जू हूँ, ये कंजर्वेटिव जू है, हो सकता ठीक है, लेकिन मैं जू हूँ और मुझे गर्व है।
हम्म।
इंडिया में ये प्रॉब्लम है ना, हमारे पेरेंट्स की जनरेशन में देखिए कितने लोगों को महाभारत रामायण आती थी यार, बहुत कम लोगों को, शहरों में बहुत कम लोगों को, क्योंकि इंडियन कुछ सीखना है तो it is not good, you know it's not cool. हमें शेक्सपियर शेक्सपियर पता होना चाहिए, लेकिन महाभारत तो नहीं। ये अभी टीवी पे रामायण महाभारत दूरदर्शन आया, उसी की वजह से लोगों को कुछ तो याद है आजकल।
हम्म।
तो ये बड़ा फर्क है इंडिया में और इसराइल में, मैंने देखा है।
तो वहाँ पे secularism काम कैसे करता है?
देखिए अब Israel में फॉर एग्जांपल
मतलब मैं वही जानना चाहता हूँ कि Jewish state होके आप secularism को जैसे separating state and religion, that is the core, right?
हम्म। hmm. देखिए ये मैं कह रहा हूँ ना, अगेन आप सेक्युलर सेक्युलर कह रहे हो, सेक्युलर नहीं है Israel इन द क्या कहते हैं लीगल डेफिनेशन, ठीक है, philosophical definition, sorry not legal, legal definition करना भी नहीं चाहिए।
हम्म।
फिलोसॉफिकली Israel सेक्युलर नहीं कहा, कहा जा सकता है, लेकिन I don't think that's a bad thing, ये मैं कह रहा हूँ।
हम्म।
एक हमारी एक सॉर्ट ऑफ क्या कहते हैं ब्लाइंड स्पॉट है, शायद ब्रेन वॉशिंग हुई है, प्रोपागेंडा ज़्यादा हुई है, वेस्टर्न लिबरल डेमोक्रेसी सेक्युलर होनी चाहिए, क्यों?
हम्म।
एक, एक, एक कई तरह से आप, मैं, मैं बताऊँ आपको, ये प्लूरलिस्ट सोसाइटी जो Israel जैसी आ, बेहतर है माइनॉरिटीज़ के लिए। फॉर एग्जाम्पल अभी देखिए फ्रांस में बुर्का बैन है, और ठीक है जो उनका देश है जो करना है, मैं एक कोई ये ओपिनियन में ये सही गलत नहीं कह रहा हूँ, उनका ये पॉलिसी है, ठीक है जो भी है। Israel में बुर्का बैन नहीं है। और इंटरेस्टिंगली Israel की history देखिए आप, मुसलमानों के साथ ज़्यादा वॉर चल रहे हैं, इंटरनल इश्यूज हैं, टेररिज्म है। फ्रांस में इतना कुछ नहीं है, फिर भी वहाँ बैन किया, Israel में नहीं किया।
हम्म।
क्यों? क्योंकि Israel प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है और अच्छी मॉडल है India जैसे देशों के लिए, मैं, मैं सोचता हूँ। क्योंकि देखिए Israel में मदरसा है, अरबिक लैंग्वेज की न्यूज़पेपर्स, टेलीविजन ये प्रोग्राम्स हैं, सब है। आ, क्यों? क्योंकि ये लोग कहते हैं देखिए अभी ये है हमारा नेशनल सिलेबस, इतना आपको पढ़ाना ही है बस, उसके बाद आपको Hindu school, Christian school, Muslim school जो भी करना है कर सकते हो, लेकिन ये सिलेबस से हटोगे नहीं। एडिशन कर सकते हो, सब्ट्रैक्शन नहीं।
हम्म।
दूसरी बात है, आपको ये आ, क्या शादी, तलाक, बेरियल जो भी करना है, आपका इमाम है या रैबाई है जो भी है, वो बताएगा, करेगा, ठीक है जो करना है करो, मुझे कुछ लेना देना नहीं है,
तो ये यूनिफॉर्म सिविल कोड से उनको कोई मतलब नहीं।
नहीं है, है ना।
अच्छा।
लेकिन एक और बात है, अभी आप मदरसा में आपके एंटी Israel कुछ आ, सिखाओगे तो बंद कर करवा देंगे, ये नहीं अलाउड है। आपको Israel को क्रिटिसाइज करना है तो कर सकते हो। आपको ये
लेकिन सिर्फ एंटी Israel के ऊपर ही बंद होगा या एंटी जूइश के भी बंद कर सकते हैं?
एंटी जूइश पे आ, ऐसा कुछ ये नहीं है, मतलब एंटी जूइश मतलब क्या करो आप, फिलोसॉफिकली एनालाइज कर रहे हो तो ठीक है, इन द सेंस कि आप कह सकते हो देखिए जूइश religion में जो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स लोग हैं आ, वो विमेंस राइट्स को नज़र नहीं रखते।
जैसे मैं ये कह रहा हूँ, जैसे India में क्या होता है कि डेथ टू Hindutva, अब वो वहाँ पे मान लीजिए Hindutva का मतलब जैसे हिंदू Hindutva है, वैसे ही वहाँ पे जूस का Zionism है, ठीक है, तो वो एक तरीके से उनको वही बात हो गई।
ऐ, नहीं वो चांस नहीं है, वो नहीं चलेगा।
वहाँ पे अगर कोई बोले डेथ टू Zionism तो
एक्चुअली इसराइली जूस भी बोलते हैं ये, है ना ऐसे लोग?
इन द सेंस कि मदरसा में पढ़ाया जाए ऐसे।
नहीं, मदरसा में ये नहीं पढ़ाया जाता है, ये सब नहीं, मतलब
पढ़ाया जा सकता है अगर कोई बोले तो क्या होगा उसके साथ, क्योंकि ये एक Jewish state है ना, वही मैं पूछ रहा हूँ।
हाँ वो शायद अलाउ नहीं, मैं ये कह रहा हूँ वो शायद अलाउ नहीं करेंगे, क्योंकि उनका ये बहुत क्लियर है कि अभी देखिए मुस्लिम्स पार्लियामेंट में उनके क्नेसेट में भी हैं, है ना, लेकिन आ, आ, क्या कहते हैं वहाँ क्लियर रूल है कि आप क्नेसेट मेंबर पार्लियामेंट में संसद में भी बैठ सकते हो, लेकिन आप एंटी Israel स्पीचेस नहीं दे सकते हो।
अच्छा।
आ, मतलब अभी कोई मुसलमान Israel में इलेक्ट होके आ गया और बोलेगा कि I don't believe in the state of Israel, हाँ वो प्रॉब्लम हो जाएगा।
हम्म।
लेकिन वो कह सकता है कि हाँ देखिए लेबनान वॉर किया था हमने, वो गलत किया था, ठीक है, बोल सकते हो, क्रिटिसाइज कर सकते हो। जैसे डिफरेंट, यही मैं कह रहा हूँ, अंतर है कि डेथ टू India या डेथ टू Israel बोलने और बोलने में कि यार ये पॉलिसी गलत है। अब कई लोग हैं जो कहते हैं कि हाँ India को पाकिस्तान के साथ ऐसा करना चाहिए वैसा करना चाहिए, ये पॉलिसी गलत है, ठीक है चलेगा, डिसएग्री कर सकते हैं, कोई बात नहीं, डेमोक्रेसी है, आर्ग्यूमेंट हो जाएगा, लेकिन डेथ टू India कुछ अलग ही लेवल पे गया, यही मैं कह रहा हूँ।
हम्म।
सो इनका ये religion और secularism में भी यही मेरा पॉइंट है, इनका वो प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है। तो क्या है कि जो कोई मुसलमान है, ट्रेडिशनल है, ट्रेडिशनल नहीं कहना चाहिए, ऑर्थोडॉक्स है, तो वो Israel में शायद ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेगा क्योंकि वो बुर्का पहन सकता है, लेकिन फ्रांस में नहीं।
हम्म।
तो फ्रांस की secularism क्या हो गई?
तो ये का, काफी इंटरेस्टिंग है क्योंकि वेस्टर्न secularism जो हम वेस्टर्न लिबरल डेमोक्रेसी का जो आइडिया है और उसमें जो कॉन्सेप्ट्स होने चाहिए, वैसे कैसे रूल ऑफ law होना चाहिए, कैसे secularism का कॉन्सेप्ट फॉलो होना चाहिए, that is completely different in Israel.
हम्म। हम्म हम्म।
Not completely but a lot of things are different, right?
वो secularism पे मैंने कोई
तो ये एक एक अच्छा इंटरेस्टिंग uh, है कि लिबरल डेमोक्रेसी आप होके भी आप secularism को एक तरीके से साइड में रख सकते हो।
हम्म।
Even having a Jewish state और a Hindu state, you can be a liberal democracy.
Absolutely वो कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है क्योंकि ये दो अलग डोमेन्स में काम करते हैं।
या
ये Israel में ईद के लिए हॉलीडे नहीं है, ठीक है, लेकिन बुर्का पहन सकते हो।
India में तो ईद के लिए भी हॉलिडे है।
हाँ यही कह रहा हूँ ना। तो
अच्छा, तो ये एक एक कॉन्ट्रास्टिंग डिफरेंस हो सकता है कि जैसे India ये सेक्युलर स्टेट है तो वहाँ पे Jewish state है तो सिर्फ उसी स्टेट उसी religion के हॉलिडेज होंगे, उसी religion के हिसाब से।
हाँ क्रिसमस के लिए हॉलीडे नहीं है Israel में, तो क्रिसमस के लिए हॉलीडे नहीं है, ईद के लिए हॉलीडे नहीं है, लेकिन योम किप्पुर के लिए है, रोश हशना के लिए है।
अच्छा। हाँ।
अभी रोश हशना आज या कल है एक्चुअली, जो भी है।
हम्म।
आम, <clears throat> ऐसे हॉलीडेज हैं, एक तो ये है, कोशर है, लेकिन ऐसे नहीं कि अभी कोशर डाइटरी लॉज है जूइश, कोशर है तो ऐसे नहीं कि आप कोशर बिक नहीं, बेच नहीं सकते हो। कोशर नॉन कोशर काफ़ी बिकता है इसराइल में, लेकिन क्लियरली मार्क होता है। तो जैसे कि इंडिया में फॉर एग्जांपल, हाँ, Israel में क्या है कि कोशर है, नॉन कोशर भी मिलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हलाल के ऊपर बातें हो रही हैं जैसे।
आपको पॉर्क भी मिलेगा, लेकिन कम मिलेगा क्योंकि डिमांड कम है ऑब्वियसली।
ये भी एक इंटरेस्टिंग है कि कैसे Israel में जैसे आपने कहा कि कोशर मिलता है, कोशर और हलाल थोड़ा सा अंतर होता है बट कॉन्सेप्ट सेम है। जबकि हम Western Europe में अभी देख रहे हैं कुछ कंट्रीज जैसे बेल्जियम ने किया था या एक दो कंट्रीज, हाँ तो मतलब लिटरली बैन नहीं किया है बट एक ऐसे उसमें क्लोज डाल दिया कि हलाल का कॉन्सेप्ट ही खत्म हो जाए, like you can't literally have halal, कोशर का भी।
बैन ही किया बिल्कुल, और कोशर का भी, और कोशर का भी। यही मैं कह रहा हूँ ना, secularism का सेक्युलराइजेशन नहीं, secularism आइडियोलॉजी का असली चेहरा है anti religion.
Hmm.
You it is impossible कि आप सेक्युलर हो और religion को रिस्पेक्ट कर, चांस कैसे हो ही नहीं सकता। क्योंकि देखिए अभी आपका धर्म में कहेंगे कि फॉर एग्जांपल सोलह साल पे शादी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन अभी क्या ये सेक्युलर वाले क्या बोलेंगे, नहीं हमारे वुमेन्स राइट्स हैं, हमारे क्या क्या जो भी राइट्स है, डेमोक्रेटिक राइट्स है, अठारह तक ये नहीं कर सकते। क्लैश हो गया, अब क्या करना है, किसकी बात सही है गलत है, क्या कौन ये करेगा? सेक्युलर वाले बोलेंगे नहीं हमारा ही है, उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो सकता। या फिर अभी फॉर एग्जांपल रिलीजियस लोग बोल रहे हैं कि <clears throat> आ, हमको
बुरका ही है जैसे बुरका है और या जो अभी हिजाब का चल रहा है क्लासरूम्स में।
हाँ चलो बुरका एग्जैक्टली हाँ इंडिया में हिजाब चल रहा है, करेक्ट, बुरका बैन क्या अभी हिजाब, हाँ एक है।
हाँ। हाँ।
दूसरी बात, इंडिया में हिजाब का डिबेट नहीं चल रहा है, बुरका का डिबेट चल रहा है। हिजाब और बुरका बहुत फर्क है।
हम्म।
हिजाब स्कार्फ होता है बस, चेहरा ढकते नहीं है, बुरका ढकते हैं और वो बहुत बड़ा डिफरेंस है।
हम्म।
हिजाब से मुझे कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन चेहरा ढकोगे तो पहचान मिटा रहे हो आप, उस उसके खिलाफ हूँ मैं, वो फर्क है, ठीक है।
हम्म।
और ऐसे ही अभी देखिए, लेकिन इस पे अभी आप सेक्युलर क्या साइड से आओ आओगे तो घूंघट बुरका जो भी है बोलोगे नहीं, और पगड़ी भी अलाउ नहीं करना चाहिए बोलेंगे, है ना।
हम्म। हम्म।
तो ये है secularism एंटी religion ही होगा, बोलेंगे नहीं ह्यूमन राइट्स है, ये है वो है, कुछ भी फिलोसफी झाड़ेंगे, लेकिन जो भी है एंटी ही है।
हम्म।
तो इसलिए मैं कहता हूँ सेक्युलराइजेशन चलेगा, secularism जरा सोच के करना पड़ेगा, हर कोई भी आइडियोलॉजी सोच समझ के आ, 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 अपनाना पड़ेगी।
ये जो चार जो आपने क्लासिफिकेशन बताया कि भाई उधर सेक्युलर नॉन सेक्युलर ऐसा कुछ नहीं है, Israel में चार कैटेगरीज हैं, वो कौन कौन सी है?
हाँ खरीदी ये जो ऑर्थोडॉक्स है, मतलब कुछ ज़्यादा ही रिलीजियस है, दाती रिलीजियस, मसोरती यानी ट्रेडिशनल,
हाँ। हम्म।
और खिलोनी सेक्युलर। लेकिन जो खिलोनी कहते हैं, जो सेक्युलर कहते हैं, वो भी जुडेज़म को मानते हैं।
हम्म।
बहुत कम लोग हैं जो बोलते हैं नहीं बिल्कुल नहीं, कुछ नहीं है, ये मैं कह रहा हूँ।
हम्म।
क्योंकि उन अगेन ये आप डिबेट secularism बोलोगे तो क्या होता है, आप दुनिया को डिवाइड कर रहे हो, कौन धार्मिक मजहबी जो भी रिलीजियस है और कौन नहीं है। ये लोग कहते हैं कि देखिए लेकिन जुडेज़म religion नहीं है और कुछ है, नॉट ओनली अ religion. और, और इसलिए मैं कहता हूँ secularism फिट नहीं होता ना। अब secularism का क्या होता है इंडिया में फॉर एग्जांपल, आपका डिबेट क्या है कि religion और स्टेट को सेपरेट करना चाहिए, लेकिन आपका हिंदुइज्म religion नहीं है, मतलब religion है और भी है, तो आप religion को निकालोगे कैसे मुझे समझ में आएगा, लेकिन ठीक है मान मानो कि आप निकाल सकते हो, लेकिन और कुछ बाकी है वो क्या करोगे आप, वो भी निकालोगे क्या?
हम्म।
वो निकालोगे तो कल्चर निकाल रहे हो आप, अब कल्चर के खिलाफ कैसे हो गए?
हम्म। हम्म।
ये हो रहा है इंडिया में। जूस ने ये रियलाइज कब का किया था, बोले ये सब नौटंकी, ये कुछ नहीं करना है। जूस ये मैं कह रहा हूँ, अभी आप नाइनटीन ट्वेंटी थर्टीज फोर्टीज में देखिए, जहाँ तक मैंने पढ़ा है एक बार भी मैंने सेक्युलर शब्द सुना नहीं।
हम्म।
इनका इतना ही था कि देखिए आप जूइश नहीं हो तो आपके राइट्स रिकग्नाइज करने चाहिए बस, आपकी मनमानी नहीं, आपके राइट्स, वो भी फर्क है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, ये लोग माइनॉरिटी राइट्स जो कहते हैं, माइनॉरिटी राइट मतलब क्या, आपको स्टेट तकलीफ नहीं देगी, बोलेगी नहीं कि हाँ आ, आप गवर्नर नहीं बन सकते हो क्योंकि आप जूइश नहीं हो, ऐसा कुछ नहीं है। मुसलमान वहाँ पे आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं, उनकी मैंडेटरी सर्विस नहीं है जैसे कि जूस की है और ड्रूज की है, मैंडेटरी नहीं है कर सकते हैं, आ, वो पॉलिटिकल रीजन है।
हम्म।
आ,
नहीं, वो एक अगर Jewish state के हिसाब से भी देखा जाए तो the onus of mandatory protection for the state is on Jews.
लेकिन हाँ। हम्म, हाँ बिल्कुल
They are not mandating out on, but they are not preventing them from coming to the army.
Exactly.
हाँ।
मुसलमान जर्नलिस्ट हैं, टीवी प्रोड्यूसर्स हैं, बिजनेसमैन हैं, बिजनेस ओनर्स हैं, यानी क्या कहते हैं प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स, लॉयर्स जो भी हैं, पार्लियामेंट में, संसद में है। और क्या चाहिए आपको? आपका कोई डिस्क्रिमिनेशन इस तर, इस तरीके से नहीं होता।
हम्म।
इतना ही है कि आपको एक्सेप्ट करना है कि हाँ ये स्टेट हमारा है, आ, उसकी मेजोरिटी religion मेरी नहीं हो सकती, लेकिन कोई बात नहीं, मैं एक्सेप्ट कर सकता हूँ, इतना ही है बस।
हम्म। तो अपना उन्होंने जो बाउंड्रीज हैं एज अ स्टेट वो डिसाइड कर लिया है कि we have to follow this and then you you can do whatever you want.
हाँ हाँ हाँ। और वो भी जुडेज़म में भी काफ़ी प्लूरलिज्म है। देखिए अभी ये नहीं कह रहा हूँ कि Israel परफेक्ट सोसाइटी है, जुडेज़म जैसे इन लोगों ने एस्टैब्लिश की है परफेक्ट है, काफ़ी उसमें भी डिबेट्स हैं क्योंकि रिफॉर्म जुडेज़म, कंजर्वेटिव जुडेज़म है, मॉडर्न ऑर्थोडॉक्स जुडेज़म है, और इन ब्रांचेस में काफ़ी झगड़ा होता है, ये सब है, ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं है, लेकिन आ, क्या कहते हैं इनकी एक सॉर्ट ऑफ बेसिक क्या कहते हैं वैल्यूज़ जो हैं वो एग्री करते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि अभी देखिए Israel में पिछले तीन या चार सालों में चार या पाँच इलेक्शंस हुए हैं, है ना?
हम्म। हम्म।
और अरब्स को पूछा, पैलेस्टीनियंस को खासकर पूछा कि आप कौन से साइड को सपोर्ट कर रहे हो, बोले कि यार लेफ्ट राइट कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन हमारे लिए उनकी पॉलिसी एक ही है ना।
हम्म।
ये एग्जैजरेशन है, फ़र्क है बिल्कुल, लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं है। security के मामले में ये लेफ्ट राइट सब इकट्ठे हो जाते हैं Israel में, ये अच्छी बात है।
नहीं, ये तो बल्कि जो जैसे इंडिया में क्या हुआ कि Nehru, इंदिरा और जो पहली तीस तीन चार तीस चालीस साल थे स्टेट के फॉर्मेशन के बाद, उसमें सभी लेफ्ट लीनिंग लोग थे।
हाँ। हम्म।
वैसा ही Israel में हुआ, लेकिन वहाँ का जो वहाँ के जो लेफ्ट सो कॉल्ड लेफ्ट लोग हैं वो तो एकदम कल्चरली रूटेड और एकदम से full full support to making it a Jewish state उस तरीके से है। ये तो इस तरीके की बात हुई, मान लो Nehru जी Nehru बनाते बनते हैं प्राइम मिनिस्टर और वो बोलते हैं कि हाँ ठीक है ना, Hindu state है, क्या है ये, तो उतनी अचंभित करने वाली बात है लेफ्ट होने के बाद भी।
क्योंकि हाँ। हम्म। जैसे कि मैं पहले कहा था कि वहाँ जूस को गर्व है कि वो जूस हैं, सेक्युलर हो या रिलीजियस हो, गर्व है, चेंज नहीं करेंगे।
हम्म।
और कई जूस हैं जो बहुत मॉडर्न हैं, वेस्टर्नाइज्ड हैं, जो भी कहो, लेकिन शादी जूस से ही करेंगे, क्योंकि उन उनकी एक पहचान एक बोल कि ये हमारी कम्युनिटी है, बस।
हम्म। हम्म।
ये मैं कह रहा हूँ। इंडिया में हमें यार शर्म आती है।
हम्म।
अब Nehru को भी देखिए, एक्सीडेंटल हिंदू, ऐसे सब स्टेटमेंट्स है उसके।
हम्म।
देखिए इंडियन history और फिलोसफी इतनी क्या कहते हैं इंटरेस्टिंग है, डीप है कि कोई भी बोलेगा वाह यार अमेजिंग, मान गए, है ना। तो एक बेसिक एडमिरेशन उसको एक्सप्रेस करना ही पड़ा, लेकिन हर मोड़ पे वो एंटी था। मतलब पीपल आर अभी इंडिया में देखिए लोगों को अंग्रेजी बोलना अच्छा लगता है, अंग्रेजी बल्कि आती नहीं है ढंग से। ये लो, लोग सोचते हैं कि इंडिया, इंडिया में अंग्रेजी अच्छी आती है लोगों को, नहीं आती, बहुत कम लोगों को आती है, बहुत कम लोगों को। ये टॉप स्कूल जो है ना आ, वहीं पे थोड़ी बहुत आती है, बाकी सब ये मिडिल स्कूल कुछ नहीं आता है। कितने ग्रामेटिकल मिस्टेक्स है देखिए आप, और ये पढ़े लिखे लोग हैं, हाँ फिर भी ये मैं कह रहा हूँ। लेकिन हमें अंग्रेजी में बात करनी है क्योंकि यही हमारा आ, क्या कहते हैं स्टेटस सिंबल है बेसिकली।
एलीट। हम्म। पहले क्या होता था कि वो संस्कृताइजेशन जो होता था, एपिंग द एलिट्स, क्योंकि वो एलिट्स थे वो संस्कृत बोलते थे या वो उस तरीके का कल्चर जो हाई कल्चर था, अभी वो उल्टा हो गया है।
हाँ। देखिए अब संस्कृत कह रहे थे, संस्कृताइजेशन बोला, देखिए Israel में हिब्रू वापस ले आए, हम संस्कृत कुछ नहीं कर रहे हैं, क्यों नहीं, क्यों क्यों नहीं?
हम्म।
हिंदी के खिलाफ कई लोग हैं साउथ में, ठीक है जो भी है, लाइक नहीं क्योंकि ये बोल जो भी है, लाइक गलत सही नहीं कहूँगा मैं, खिलाफ है, ठीक है। और ईस्ट में भी, बंगाल में भी है, साउथ की बात नहीं है। हाँ लेकिन बाय एंड लार्ज जहाँ तक मैंने लोगों से बात की है इंडिया में देखा है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट हर जगह पे संस्कृत के खिलाफ अपोजिशन बहुत कम है।
हम्म।
तो संस्कृत आराम से राष्ट्रभाषा बना सकते थे। एक यूनिफाइंग लैंग्वेज हो तो आसान होती है। अब इसराइल में देखिए जूस कहाँ कहाँ से आए, Poland, Germany, France, Russia, Albania, Italy, Spain, हर ईरान, इजिप्ट से। अब हर बंदा अपनी ही भाषा बोलेगा तो इसराइल में क्या होगा? कुछ नहीं होगा, बस आ, क्या शोर शराबा ही होगा और कुछ नहीं होगा वहाँ पे।
हम्म।
कि किसी बोले नहीं हमें हिब्रू करनी है, यूनिफाई करना है।
ये तो एक बहुत बड़ा मिसिंग पार्ट है, क्योंकि जब भी बात करते हैं तो हम बोलते हैं कि हमारे अंदर तो इतनी डाइवर्सिटी है।
हाँ।
देखो कि नॉर्थ में क्या है, साउथ में क्या है, हर पाँच कोस पे पानी बदल जाता है, हर दो कोस पे वाणी बदल जाती है। इस जो डाइवर्सिटी है इसके गुणगान गाए जाते हैं। और हम ये कहते हैं कि भाई एक चीज़ फोर्स मत करो, ये हमारा हिंदू धर्म नहीं है इस तरीके से सोचने का। तो अगर क्योंकि एक ये डर रहता है कि अगर हम उसको करेंगे तो यूनिटी ब्रेक होगी, तो एक यूनिटी इन डाइवर्सिटी में डाइवर्सिटी का जो कोटा है वो ज़्यादा है।
देखिए
ये ये इसराइल में उनका क्लियर है, ठीक है डाइवर्सिटी है, बट एक एनफोर्समेंट भी करना है हमको यूनिटी के लिए।
देखिए अभी प्रॉब्लम क्या है कि ये लोग जो जो लोग I am क्या कहते हैं फुल डाइवर्सिटी के फेवर में हूँ मैं, आ, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि लोग जो नॉर्मली डाइवर्सिटी झाड़ते हैं, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स मैंने देखा है कि उनको ग्राउंडिंग नहीं है ट्रेडिशन में।
हम्म।
आपको डाइवर्सिटी चाहिए तो पहले आपको ट्रेडिशनल बनना चाहिए मेरे हिसाब से। पहले आप ट्रेडिशनल बनिए, जानिए क्या बोल रहे हो आप और कहाँ से आ रही है आपकी परंपरा क्या है आपकी, उसके बाद आप डाइवर्स करना चाहते हो ठीक है। लेकिन अभी क्या है, मुझे हिंदुज्म के बारे में कुछ पता नहीं है, हाँ डाइवर्सिटी अच्छा ठीक है, तो मैं जॉन लेनन को भगवान मानूँगा, चलो डाइवर्सिटी भाई, क्या बात हुई यार, ये ऐसे नहीं चलता। आपको आप, पहले आप हिंदुज्म सीखे, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको पंडित बनना है, एक्सपर्ट बनना है, लेकिन एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग आनी चाहिए, उसके बाद आप शुरू कीजिए कि हाँ ठीक है, तो आपको पता चलेगा किस भाषा, किस क्या कहते हैं एरियाज में आप डाइवर्स हो सकते हो और किस एरिया में आपको डाइवर्सिटी नहीं करनी चाहिए। Diversity should not go against the essence, है ना। अभी फॉर एग्जांपल आप हिंदुज्म डाइवर्स है बोलोगे और आपने अभी मान ले आप आ, किसी भी भगवान को चुना से कार्तिकेय, ठीक है, अब बोलोगे यही एक ही भगवान है बाकी सब झूठ है। अबे ये हिंदुज्म के खिलाफ जाता है, हिंदुज्म ऐसा है ही नहीं। लेकिन आप बोलोगे नहीं मुझे कार्तिकेय पसंद है, हाँ ठीक है जो करना है करो ना, और मुझे ब्रह्म ब्रह्म पसंद है, मंदिर नहीं है तो क्या हुआ, मुझे पसंद है, ठीक है जो करना है करो। तो दूसरी बात डाइवर्सिटी एक्सेप्ट हो सकती है। पहली बात वो वो क्या आपकी परंपरा के खिलाफ जा रही है तो उसको डाइवर्सिटी नहीं कहते हैं, उसको ब्रेकिंग कहते हैं।
हम्म।
ये सो ये फर्क है।
ये आ, लोगों को आ, क्या कहते हैं नोट नहीं करते लोग नोट नहीं करते।
हम्म। और ये जो जैसा मैं पहले बात कर रहा था कि ये शुरुआत जब हुई थी, ये डिबेट्स जब हुई थी कि कैसा देश बनना चाहिए तो उसमें क्या कॉन्सेप्शन, क्या सबसे बड़ी जो डिफिकल्टी थी या जो सबसे बड़ा डिबेटिंग पॉइंट था वो वो क्या था?
जी। डिबेटिंग
क्योंकि अभी जब जैसे मान लीजिए कोई बात करता है ना कि Hindu state बनेगा, तो उसमें ये बात आती है कि अच्छा तो तुम आ, मतलब क्या संडे की बजाय किसी और दिन छुट्टी रखोगे क्या? तो मतलब एक कितना थियोक्रेटिक पार्ट रहेगा उसमें, कितना मतलब आजकल जैसे जो हम ट्विटर पे और ऑनलाइन देखते हैं ट्रेड्स वर्सेस रायता का जो एक वो है, आपको कॉन्टेक्स्ट नहीं पता है बट जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि इतना हमको थियोक्रेटिक कुछ डालना, एलिमेंट्स डालना चाहिए, वरना उसमें फ़ायदा क्या है अगर तुम वैसे ही लॉस रख के बस नाम बदल रहे हो कि ये बस Hindu state होगा, तो उसका फ़ायदा क्या है? कुछ तो हिंदू होना चाहिए ना, उस करेक्टर होना चाहिए। तो उस तरीके से जब Jewish state बन रही थी तो उन्होंने क्या करेक्टर्स करेक्टरिस्टिक्स थी जिस पे ध्यान दिया कि यह हाँ ये अगर हम इसमें डालेंगे तो ये एक secular state versus Jewish state में ये अंतर होगा।
अगेन इन लोगों की सोच में ये सेक्युलर और जूइश ये आ, था ही नहीं।
नहीं मतलब इन द ये मतलब मैं सोचना ये चाह रहा हूँ कि इसमें आ, क्या उनका कंसेप्शन था कि ये अगर हम ये इससे इसका कॉन्सेप्ट ये है Jewish state, मतलब
ये देखो भाई इन लोगों नहीं ये मैं कह रहा हूँ ना इन लोगों को एक आ, क्या कहते हैं नॉन Jewish state का उनको आइडिया ही नहीं आया जहाँ तक मैंने सुना है।
क्यों मतलब उनके सामने तो कितने एग्जाम्पल्स थे पूरा
लेकिन उनको आइडिया ही नहीं आया क्योंकि देखिए उनकी प्रोसिक्यूशन क्या थी? आप जूइश हो इसलिए हम आपको मार रहे हैं है ना?
हाँ।
तो वो क्या है कि आपको अपनी पहचान आप आपको खुद परवाह ना हो दूसरों को है। तो है ना?
हाँ।
तो एक तो ये है तो उनको स्टेट चाहिए। हाँ तो स्टेट तो जूइश ही तो नहीं उनको क्या है स्टेट बनेगा।
तो उनको ये तो था ही नहीं। हाँ।
अरे जूइश ही तो बनेगा और क्या बनेगा?
जूइश ही बनेगा हाँ।
क्यों? क्योंकि देखो अभी हम सेक्युलर के लिए अब पूरी दुनिया है आपको क्रिश्चियन के लिए आधी दुनिया है इस्लाम के लिए आधी दुनिया है। जूइश के लिए कुछ नहीं है। सेक्युलर कहीं भी जा सकते हैं लेकिन जूस कहाँ जाएँगे? तो प्रोसिक्यूशन वजह से एक तो ये था ही तो ये सेक्युलर और जूइश वो डिवीज़न आया ही नहीं उनके कॉन्वर्सेशन में।
हम्म।
अभी क्या था कि जैसे मैं बोला secular is anti religious by definition एक एग्जांपल बता था 1925 में यीशु में यीशु मतलब Jewish सेटलमेंट बिफोर इंडिपेंडेंस 48 से पहले वो ब्रिटिश मैंडेट ऑफ़ पैलेस्टाइन में uh, चुनाव थे।
हम्म।
तो चुनाव में क्या बोले रिलीजियस पार्टीज़ बोले कि यार चुनाव में औरतों को वोट नहीं देना चाहिए।
तो से ये कोट एंड कोट सेक्युलर वाले बोले अरे ये हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो ये रिलीजन वाले बोले ठीक है हम छोड़ के जाएंगे। बोले ठीक है जाओ।
हम्म।
अभी 47 में क्या हुआ, 47 Ben Gurion आके उन, उनको जाके बोलता है देखिए भाई अभी Israel तो होने वाला है, अभी पक्का है, क्यों झगड़ रहे हैं हम, आप भी जूइश हो हम भी जूइश हैं, ठीक है हमारे डिसएग्रीमेंट्स हैं लेकिन यार कुछ समझौता कर सकते हैं।
हम्म।
तो इन लोगों ने बोला यार आप औरतों को वोट दे रहे हो, बोला हाँ वो हम नेगोशिएट नहीं कर रहे हैं, वो आप आप बाहर जाइए, ये आपका डिमांड है। तो बोले ठीक है ठीक है हम औरतों को वोट करने देंगे, लेकिन हमें शबात चाहिए, हमें कोशर चाहिए, ऐसे दो तीन कंडीशंस थे उनके।
हम्म।
स्टेटस को एग्रीमेंट कहा जाता है इसको इजरायली history में।
हम्म।
Ben Gurion बोला ठीक है शबात कोशर चलेगा, क्यों नहीं, ऐसे एक्सेप्ट किया।
हम्म।
अभी देखिए एक और इशू है यहाँ पे जो इकोनॉमिक राइट कहा जाता है इंडिया में। ये लोग क्या अभी उनको बोले कि आप से ट्यूसडे वेडनेसडे वीकली ऑफ रखो, अरे इकोनॉमिक लॉस होगा क्योंकि दुनिया सैटरडे संडे बंद होती है। देखिए Israel देखिए फ्राइडे सैटरडे बंद है, OECD कंट्री है शायद Israel, I think western में काफ़ी प्लग है, है ना, वेस्टर्न हो या ना हो लेकिन उस क्या कहते हैं सर्कल्स में काफ़ी प्लग्ड इन है, उनको कोई परवाह नहीं है। हमारा शब्बात फ्राइडे शाम को होता है, सैटरडे शाम तक दुनिया जाए भाड़ में, ये मैं कह रहा हूँ। अब आपकी पहचान पैसे से करोगे तो आप बस आपका वर्थ भी पैसे से ही होगा, आपका कोई वैल्यू नहीं होगी।
हम्म।
ऐसे ये नहीं मानते, उनका एक फिलोसॉफिकल प्रिंसिपल है कि नहीं ये हमें करना है और मैक्सिमाइज करना है इकोनॉमिक गेन्स, लेकिन हमारी पहचान खो के नहीं, हम अपनी पहचान को बेच नहीं सकते। तो उनको फ्राइडे सैटरडे ही चाहिए।
हम्म।
अभी हिंदुज़म में क्या है कि हम कोई सा भी दिन छुट्टी कर सकते हैं, क्योंकि ये शिव जी का दिन है, ये गणेशा का दिन है, ये किसी और का दिन है। और देखिए अभी मुझे पता चला कि वेंसडे गणेशा का दिन है कर्नाटक में, महाराष्ट्र में ट्यूसडे है, तो उसमें भी डिवीजन है, डाउट है, डिसएग्रीमेंट है। ठीक है कोई बात नहीं, हिंदुज़म कोई यूनिफॉर्म religion नहीं है, मुझे कोई इतराज़ नहीं ऐसे डिफरेंसेस से।
हम्म।
तो इंडिया में हम कोई सा भी दिन चुन सकते हैं और सैटरडे संडे से इकोनॉमिक बेनिफिट है, ठीक है होने दे, हमें क्या।
इसमें दो एक मेन चुनौ चुनौती जो लगती है ना, उसमें ये है कि एक तो है कि आप इंटरनल जो कॉन्ट्राडिक्शंस हैं उनको आप कैसे सेटल करोगे।
हम्म। हम्म।
जैसे आप एग्जाम्पल दे रहे थे कि उन्होंने बात की आपस में, हाँ ठीक है ये हम ले सकते हैं, हाँ ये नहीं चलेगा, कि आप ठीक है शबत को और ये कोशर होना चाहिए, ठीक है ये मान लिया।
हम्म।
लेकिन जैसे इंडिया में आप कौन सा दिन को छुट्टी करोगे, अगर मान लो Hindu state की बात करते हो, कौन से हॉलीडेज होंगे जिन पे छुट्टी होगा, कौन से क्या, और एक है कि आपस में बात करना, हिंदू जब स्टेट बन रही है तो ऑफ कोर्स हिंदूज का ही ओपिनियन उसमें जाएगा, आपस में कॉन्ट्राडिक्शंस करके।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद रिजोल्व करके, उसके बाद आती है बात दूसरा जो कॉन्वर्सेशन होना है वो एग्जिस्टिंग जो माइनॉरिटीज हैं कि उनके साथ कैसे होगा भाई आपका क्या, अब क्योंकि बहुत सारे इश्यूज हैं, मतलब काउ का एक इशू है कि ये बैन होना चाहिए बीफ या नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आता है ये लव जिहाद का है कि भाई फोर्स्ड कन्वर्स कन्वर्स कन्वर्जन होता ही है, ठीक है, चलो आपने कन्वर्जन कन्वर्जन बैन कर दिया रिलीजियस, लेकिन एक लव जिहाद है, फाइल्स फॉल्स आइडेंटिटी करके, तो मतलब इतने सारे इश्यूज हैं और ये इश्यूज सौ साल पहले भी थे।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि हम मतलब अगर इन सब बातों पे बात करें तो एक इंटरनल और एक एक्सटर्नल, ये दो ग्रुप्स के बीच में कॉन्वर्सेशन कैसे पॉसिबल है?
हम्म। देखिए कई इश्यूज जो हैं इंडिया में, ये इश्यूज बने हैं क्योंकि सरकार बायस्ड है, थी एटलीस्ट, अभी भी होगी पता नहीं, लेकिन पहले तो थी। तो स्टेट सरकार, हाँ स्टेट।
स्टेट
तो आ, क्या होता है कि एक तरह से आप किसी ग्रुप को पैम्पर करोगे तो वो सोचेंगे अभी, और दो तीन दिन की बात नहीं है ये, दस साल पचास साल, ये ये सोचेंगे यही नॉर्मल है। तो आप वो सडनली वो पैम्परिंग बंद करोगे, बोलेंगे हम ऑप्रेस हो रहे हैं।
हम्म।
ऑप्रेस की बात नहीं, अभी इक्वल है, इतना ही है और कुछ चेंज नहीं किया। एक तो ये प्रॉब्लम है। इसराइल में कोई पैम्परिंग कभी नहीं थी, सिंपल सी बात है। इनफैक्ट कई इसराइली जूज ही मानते हैं कि यार कुछ ज़्यादा ही सख्ती की होगी हमने, तो अच्छी बात है कि हमने कुछ कुछ लिबरल बन गए हम, क्योंकि 1966 तक Muslim population of Israel was under military rule, Arabs of Israel.
hmm.
दूसरों को सिविल लॉ था, बाकी मिलिट्री था। 66 में हटा दिया गया।
हम्म।
तो बोले हाँ यार ये कुछ शायद ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। 48 में देखिए 66 मतलब क्या, 48 में 56 में दो वॉर्स भी हुए थे, तो रीज़न है क्यों ऐसा हुआ, लेकिन फिर भी लोग सोचते हैं हाँ ये कुछ ज़्यादा ही हो गया होगा, शायद हम 52 53 में ही हम ये शायद बंद कर सकते थे, इतनी सख्ती करने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म। हम्म।
तो क्रिटिसिज्म है।
हम्म।
इंडिया में उल्टा हुआ, इनफैक्ट हिंदूज़ को आ, क्या कहते हैं सप्रेस किया, किया गया क्योंकि आ, दूसरों को आ, एक क्या कहते हैं फीलिंग देना चाहिए कि ये आप, उनका भी देश है करके, एक ये डिफरेंस है।
हम्म।
फॉर एग्जांपल अभी कन्वर्जन, इसराइल में कन्वर प्रोसेटाइजेशन अलाउड नहीं है, इसराइल में कन्वर्जन अलाउड है और होना भी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि आपको देखिए अभी मुझे कोई किसी को प्रोसेटाइज करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
सपोज कि मैं गूगल पे जाके कोई किताब देखता हूँ, जो भी है, ज़ोरोस्ट्रियनिज्म, जो भी कोई सा भी किताब हो, और मैं पढ़ता हूँ, मैं मानता हूँ कि हाँ ये है, ये अच्छा है, मुझे अपना धर्म नहीं चाहिए, ये करना है।
हम्म। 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 हम्म।
एक फ्रीडम होना चाहिए कन्वर्ट होने के लिए, है ना।
हम्म।
तो मैं ये नहीं मान, मुझे क्या कहते हैं अपोस्टेसी में बिल्कुल विश्वास नहीं है।
हम्म।
आपको जाना है तो जा बाय, कोई बात नहीं।
हम्म।
प्रोसेलेटिज्म के खिलाफ हूँ मैं, लेकिन कन्वर्जन के खिलाफ नहीं हूँ। इसराइल में यही प्रिंसिपल है।
हम्म।
दूसरी, लेकिन इसमें फ़र्क क्या है कि अनलाइक India israel में स्टेट स्ट्रांग है। इन द सेंस कि यहाँ पे क्या है ना, मैंने कुछ गड़बड़ किया तो स्टेट मेरे पीछे आएगा नहीं, मुझे मुझे सज़ा नहीं होगी, कोर्ट जाएगा, उसके बाद तीन सौ साल बैठो आराम से, कोई टेंशन नहीं है, मैं नहीं होगा, मेरे आ, पोते भी नहीं होंगे जब तक स्टेट गवर्नमेंट का डिसीजन आएगा कि कोर्ट इतना धीरे करता है।
हम्म। हम्म।
फ़र्क ये है, India में स्टेट बहुत कमज़ोर है, तो India में इसीलिए अभी अब लव जिहाद कह रहे हो, फोर्स कन्वर्जन कह रहे हो।
ये वहाँ पे भी होता है क्या?
लव जिहाद Israel में मैंने सुना है, बहुत कम सुना है, लेकिन आ, सुना है, एक आध केसेस सुना है मैंने, बट एक आध ही केसेस, क्योंकि वहाँ पे क्या है ना यार, देखो उनका है कि वो एकदम मिलिट्री अलर्ट स्टेटस है, क्योंकि आतंकवादी हैं और उनके नेबर्स भी कोई ख़ास नहीं है, तो उनको वो Israel पैदा हुआ था एक देश पूरे क्या वॉर के बीच में, वॉर जोन के बीच में ही सॉर्ट ऑफ।
हाँ, लेकिन सुना है। हम्म।
आप इन जूस ने कोशिश की एक फर्स्ट वर्ल्ड डेवलप्ड कंट्री करने की एंड काफ़ी सक्सेस हुआ है ऑफकोर्स, लेकिन that security threat has always been there, इंतिफादा हो या वॉर हो जो भी है।
हम्म। हम्म।
India में आ, हम सालों से, अभी इंडिपेंडेंस की बात नहीं, उससे पहले से security का कोई ध्यान ही नहीं देता। इसीलिए देखिए अब पर्शियंस आ गए, अलेक्जेंडर आ गए, <laughs> हर कोई आ गया, आके आ, अपना स्टैम्प मार के चला गया। security का यही नहीं है हमें।
हम्म। ये जो डिफरेंस है माइनॉरिटीज़ का, जो ट्रीटमेंट इन द सेंस की क्लियर है वहाँ पे, अ, तो ये अ, मतलब और एक ये, हाँ।
देखिए मैं ये भी कहूँगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Israel में डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, लेकिन वो स्टेट लेवल का नहीं है, पर्सनल का हो सकता है। फॉर एग्जांपल देखिए, अभी मैं पोस्ट ऑफिस में एक एम्प्लॉई हूँ, ठीक है, और आप मेरे सामने आते हो, मेरे और आपकी पत्नी है वहाँ पे बुरके में, मैं वहाँ पे ये क्या है, विश्वास नहीं कर सकते, ये इसका ट्रस्ट नहीं कर सकते, ये नहीं, तो मैं आपको सर्विस धीरे दूंगा या फिर आपको चार और सवाल पूछूंगा, आपको ये ये इंडिविजुअल मैं ऐसा हूँ, कोई और मेरे जगह बैठा होता तो आपको अच्छी सर्विस ही मिल सकती है।
हम्म। हम्म।
तो ये भी आपको बहुत क्लियर होना चाहिए कि स्टेट लेवल डिस्क्रिमिनेशन अलग है फ्रॉम पर्सनल। तो अब कोई आके बोलेगा नहीं यार मैं Israel गया था, मैंने ये डिस्क्रिमिनेशन देखा है, हाँ हो सकता है वो एक बंदा शायद ऐसा है, लेकिन आप उसके खिलाफ कंप्लेंट कर सकते हो।
हम्म।
ये देखिए अभी वॉर टाइम पे भी इजरायली सोल्जर्स ने जब एक्सेसिव फोर्स यूज़ किया है, फॉर एग्जांपल एक केस हुआ था, एक पैलेस्टीनियन था, वो इंजोर था और वो सड़क पे पड़ा हुआ था, एक इजरायली सोल्जर आके उसको शूट करता है, ये अभी काफ़ी साल हो गए।
इसका आर्ग्यूमेंट था कि यार ये लोग इंजूर प्रिटेंड करते हैं लेकिन आ, उनके शरीर के नीचे ग्रेनेड होता है, तो आप जाके उसको हेल्प करने के लिए पास जाते हो तो ग्रेनेड वो फोड़ देता है और इसलिए और ये हो चुका है। तो बोला इसीलिए मैंने रिस्क नहीं लेना चाहता था, मैंने उसको शूट कर दिया।
हम्म।
लेकिन जो भी उसका डिटेल था केस का, कोर्ट ने, मिलिट्री कोर्ट ने आ, फैसला सुनाया कि नहीं, दिस इज़ अनएक्सेप्टेबल, और सज़ा हुई उसको। ये मैं कह रहा हूँ इसराइल में सबसे बड़ा फर्क ये है इंडिया और इसराइल में कि इसराइल में आपको स्टेट पे भरोसा कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट नहीं, कोई स्टेट पे हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं होता, लेकिन नाइन्टी परसेंट कर सकते हो आप।
हम्म।
इंडिया में नौ परसेंट किया तो अच्छा दिन है वो।
<laughs>
अच्छे दिन आ गए सीरियसली।
हाँ ये तो है। लेकिन ये जो एक्सपीरियंस है जो हमारा एक्सपीरियंस है हजार साल की गुलामी का जो बोला जाता है और वो उनका दो हजार साल के घर से बाहर निकालने का जो अलग अलग देशों में उनको अलग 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 तरीके का डिस्क्रिमिनेशन अलग अलग लोगों से पूरी दुनिया में ऐसा कोई सेक्शन ही नहीं है जहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन जिसने नहीं किया हो एक्सेप्ट हिंदूज।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। सिवाय India.
तो एक वो एक्सपीरियंस है और एक हमारा एक्सपीरियंस है। ये कोई कम नहीं है क्योंकि हमारे भी जो एक्सपीरियंस है हमने discrimination including religious discrimination we have faced कि जो इस्लामिक किंगडम्स थे सल्तनत्स थी विभिन्न तरीके के मुगल भी आए और लोधी भी आए सब तरीके के लोगों ने डिस्क्रिमिनेशन किया रिलीजियस। लेकिन उसके बाद फिर ब्रिटिश आए उन्होंने भी कन्वर्जन्स भी किए ये उनका भी डिस्क्रिमिनेशन था एक डिफरेंट टाइप और हिंदू होने के नाम पे ही हुआ। वैसे ही उनका भी था एक्सपीरियंस। तो हम क्यों उस तरीके से हमारे अंदर कभी ये क्यों नहीं आया कि हिंदू राज्य बनना चाहिए? मतलब ऑफ कोर्स हिंदू राज्य बनना चाहिए और क्यों बनेगा? जैसे वहां पे है कि हाँ Jewish state ही होगा और क्यों होगा? और ऐसा नहीं है कि इंडिया के बहुत सारे हिंदू स्टेट्स थे इसलिए हमने भी सोचा कि नहीं Hindu state नहीं होना चाहिए।
That's a very good question. Um, मुश्किल है प्रिसाइज आंसर, कोई ऐसे नहीं कि एक ही आंसर है, लेकिन um, एक बात बोलूँगा कि जूइश कॉन्शियसनेस में उनकी कौम की, उनकी धर्म की, उनकी क्या कहते हैं एक पहचान की एक अवेयरनेस थी 2000 साल से। एग्जाइल में थे लेकिन वो पहचान थी। जैसे कि मैंने कहा है, आइदर बाहर से इम्पोज किया हो या खुद का हो, जो भी है, लेकिन थी। भारत में क्या है कि इंडिया करके कोई आइडेंटिटी नहीं थी। मराठास थे ये, और राष्ट्रकूटास थे, ये होयसलास, चोलास, राजपूत, जो भी हैं, ठीक है, लेकिन इंडिया करके कुछ ये नहीं था।
राजपूत।
इसे एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इटली। इटली में क्या था, थर्टीन हंड्रेड्स में भी उनका एक सेंस था, हाँ इटली है, ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि हम एक दूसरे से लड़ मर नहीं सकते। तो फ्लोरेंस और मिलान विल बी एट वॉर, ये सब था। uh, लेकिन ऐसे नहीं कि इटली का सेंस नहीं था, इटली था, लेकिन तो तो क्या, तो ऐसे इंडिया, भारत जो भी कहना है, एक सॉर्ट ऑफ एक मेटा, एक कंटेनर था, ठीक है, है कुछ, लेकिन हमें उसे क्या खास लेना देना। हाँ ठीक है, मैं भी भारतीय हूँ, आप भी भारतीय हैं, लेकिन आप राजपूत हो और मैं सिख हूँ तो हम <laughs> झगड़ेंगे, फॉर सम लैंड जो भी, ठीक है, ये था आई थिंक, एक तो ये है।
लेकिन कहीं ना कहीं जैसे अगर शिवाजी की बात करें तो क्या वो उस समय जो उनका था, भारतवर्ष की तो बात होती थी, कोई भी राजा हो चक्रवर्ती सम्राट बनने का, तो, तो पूरा एक आइडिया तो था कि ज्योग्राफी का क्या आइडिया है, सेक्रेड ज्योग्राफी जो है।
बिल्कुल, वो तो हमारे स्क्रिप्चर्स में भी है ना, तो आइडिया है, लेकिन वो कभी रियलाइज नहीं हुआ। सबसे बड़ा क्या कहते हैं इंडियन एम्पायर कहना चाहते हो तो आ, शायद मौर्यस के साथ टाइम पे था, और वो सदर्न टिप शायद वो उन्होंने तभी कॉन्कर नहीं, कन्याकुमारी तक नहीं पहुंचे थे शायद, तब भी एकदम टिप तक गए थे, लेकिन फुल पूरा टिप नहीं लिया है ना, ये मैं कह रहा हूँ। एक तो ये है। दूसरी बात है कि ये ऑलवेज ब्रेकअप होता है, जैसे कि अलेक्जेंडर का एम्पायर था, पूरा यहाँ पाकिस्तान तक आ गया था, पंजाब इस एरिया तक आ गया था वहाँ से, लेकिन मरते ही क्या हुआ, फटाफट डिवाइड हो गया, तो वो ग्रीक कॉन्शियसनेस रहा ही नहीं वो इस एरिया में, वो ईरान ये वो सब कुछ हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडिया में ऐसा कोई यूनिफाइंग ये था ही नहीं। हमारी भाषाएं अलग हैं, हमारे धर्म अलग हैं, धर्म मतलब हम हिंदू हैं, लेकिन हिंदुइज्म आप एक यूनिफाइड religion मानते हो तो ये एकदम वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है मुझे लगता है। अंग्रेज़ों को समझ में नहीं आता ये धार्मिक हमारे संप्रदाय, हमारे जो भी हैं डिविजन्स, कैटेगरीज जो भी हैं, उनको समझ में नहीं आया, तो उन्होंने हाँ ठीक है आप सब, सब हिंदू हो, इतना ही था। लेकिन अब देखिए हिंदुइज्म बंगाल में कैसे परफॉर्म करते हैं, परफॉर्मेंस भी होती है, और कर्नाटका में या फिर महाराष्ट्र में अलग होता है। वहाँ पे भी शायद वो ब्राह्मण हो, यहाँ पे भी ब्राह्मण हो, लेकिन उनके रिचुअल्स अलग हो सकते हैं, उनके क्या खा सकते हो क्या नहीं खा सकते हो वो भी अलग है, इतने डिफरेंसेस हैं। ये प्लुरैलिटी हिंदुइज्म में चलता है क्योंकि एक शेयर्ड कॉस्मोलॉजी है, लेकिन उनका शेयर्ड डॉक्ट्रिन नहीं है।
हम्म।
जूस का एक एडवांटेज है कि जो भी हैं, लाइक एक डॉक्ट्रिन काफ़ी उनका रिलीजियस डॉक्ट्रिन तो काफ़ी स्टेबल है, एक ही है। इस वजह से मुझे लगता है कि एक हिंदू राष्ट्र करके एक आइडिया खास नहीं आया।
हम्म।
ए, एक रीज़न है। दूसरी बात है कि देखिए अभी इंडिया में जयचंद जैसे बहुत लोग भी हैं, बाहर से आते हैं, लेकिन हमारे ही लोग उनके खुद के पर्सनल फ़ायदे के लिए दूसरों का साइड लेते हैं। अब ठीक है, इन लोगों की अचीवमेंट्स पे अभी चर्चा अलग होगा, लेकिन अब पृथ्वीराज चौहान मानो या जो भी है, इन लोगों ने इतनी बार हराया दुश्मनों को, लेकिन फिर भी वो थ्रेट ख़त्म नहीं किया। क्यों? क्योंकि हमारे code of war, codes of war अलग थे, उनके नहीं थे। यही है ना हमारा वो, हमारे एक यूएस में एक स्कॉलर थे 1986 में शायद, जॉर्ज टैनहम करके, टैनहम, तो रैंड में एक थिंकर थे, लिखा था एक बहुत अच्छा पेपर, उस पर उनका क्लेम है कि द लास्ट टाइम इंडियंस की स्ट्रेटेजिक विचार थे अर्थशास्त्र में थे, उसके बाद नहीं थे।
जॉर्ज? हाँ।
हाँ, हंड्रेड परसेंट मैं उसे एग्री नहीं करूँगा, क्योंकि हाँ ठीक है एक आध थे शिवाजी जैसे, जैसे आपने कहा था, जिनके कोई विचार थे, बट उसका प्रैक्टिकल ये नहीं हुआ। एक और बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हॉर्सेस।
इंडिया में कैवलरी की वीकनेस थी ऑलवेज। कैवलरी हम घोड़े इंपोर्ट करते थे यूजुअली अफगानिस्तान से। हम क्यों हॉर्स ब्रीडिंग नहीं सीख पाए? सेंचुरीज हम हॉर्स ब्रीडिंग हमने इंडिया में नहीं की। हमने स्टिरप्स की टेक्नोलॉजी या हॉर्स शूज़ की टेक्नोलॉजी कुछ नहीं डेवलप किया। क्यों? मुझे पता नहीं, इतनी इंडियन history मुझे आती नहीं है, लेकिन जहाँ तक मैंने पढ़ा है आई डोंट थिंक किसी को पता है एग्जैक्टली। ये रिसर्च अभी तक ढंग से हुआ नहीं है।
हम्म।
इंडियन history की एक बड़ी प्रॉब्लम है कि आप इंडियन history सीखना चाहोगे, आपको स्क्रैच से शुरू करना पड़ेगा। There is not enough to answer these fundamental questions.
हम्म। ये एलिफेंट के ऊपर ज़्यादा उस टाइम पे वॉर स्ट्रेटजीज में यूज़ करते।
एलिफेंट ठीक है, लेकिन एलिफेंट ही नहीं था, क्योंकि एलिफेंट्स के डिसएडवांटेजेस थे। ऐसे नहीं कि अलेक्जेंडर ने आ, पहली बार इंडियंस को दिखाया एलिफेंट्स के weaknesses by attacking the weak side, ये पता था, this is not new.
हम्म।
But और इंडिया में कैवलरी थी, एंड कैवलरी की एडवांटेज पता था लोगों को, बट फिर भी नहीं किया।
और ये भी पता ही होगा कि ये एक माउंटेन पास है, उसको भी सिक्योर नहीं कर पाए कि हर बार वहीं से आते हैं इन्वेडर्स।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। और हमारी मिलिट्री टेक्नोलॉजी ऑलवेज सफ़र हुई है। ए, एक, एक माइकल एडस करके एक स्कॉलर था, उसने एक किताब लिखी थी machines as a measure of man. उसने कहा था कि इंडियन सिविलाइजेशन बहुत अच्छा है, बहुत एडवांस था, लेकिन एक प्रॉब्लम है, ये लोग साइंस में अच्छे थे लेकिन इंजीनियरिंग में नहीं, मतलब टेक्नोलॉजी में नहीं। आपको साइंस मेटलर्जी सब पता है, लेकिन आपने ट्रांसलेट करके तलवार नहीं बनाया, तोप नहीं बनाया, मस्केट्स नहीं बनाए, क्यों? और उससे आप सफ़र होते हो।
क्या इसका रीज़न है कि ये हो सकता है कि जो कंटेंटमेंट की जो फिलोसफी एक सेंटर में रहती है इंडियन ट्रेडिशन में कि हाँ मतलब हमको एक तो ये है ना कि एक्सपेंशनिस्ट जो सोच है, विचारधारा है कि पूरे विश्व को कंकर करना, जो पहले क्षत्रिय धर्म में उसका होता था इम्प्लीमेंटेशन भी, बट वो कहीं ना कहीं एक बुद्धिस्ट आने के बाद और उसके कुछ चेंज आया उसमें कि हाँ एक फिलोसफी तो है ही ना इंडिया में कि हाँ ठीक है हमको ज़्यादा दूसरों पे क्यों हम अपना अटैक करें और ये सब। ये आज भी बोला जाता है including prime minister our government से कि हम कॉन्कर नहीं किया, हालाँकि वो करेक्ट नहीं है, बट स्टिल एक ये तो है कि यार ठीक है अब मतलब we are not thinking from that point of view right, कि कॉन्कर करने जाना है तो अच्छा मेरे को अब ये चाहिएगा, ये वेपन्स मेरे को बनाने हैं, मेरे पास साइंस है, अब इसको ट्रांसलेट करना है, वो सब नहीं है। So might that be a reason?
देखिए ये नैरेटिव है, मैं मानता हूँ, लेकिन और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये गलत है, लेकिन मुझे इस पर और रिसर्च चाहिए होगा, क्योंकि एक पॉसिबिलिटी है कि ये जो नैरेटिव है कि हम कंटेंट थे, सेटिस्फाइड थे, आ, वो शायद हम सुपर इम्पोज कर रहे हैं, क्योंकि ये मोहनदास गांधी का ये जो
हम्म।
फिलोसफी है, इतनी गहरी तरह से हमने अपनाया है कि अभी उसी लेंस से हम पूरी history देख रहे हैं। लेकिन आप हमारे अर्थशास्त्र में देखिए, गीता में भी देखिए, कंटेंटमेंट नाम की कोई चीज़ नहीं है ऐसे।
हम्म।
मतलब हाँ ठीक है, ये नहीं ये नहीं कि दूसरों को छीनना चाहिए, लेकिन राजा का कर्तव्य क्या है? Security. तो security मतलब क्या है? बॉर्डर पे देखना चाहिए, वो आपका मित्र है या दुश्मन है। दुश्मन है तो उसको कुचलना चाहिए, खुद नहीं कर सकते हो तो आपको ट्रीटी करनी चाहिए किसी और राजा के साथ उसको हराने के लिए या फिर कम से कम दूर रखने के लिए। ये सब है। और ये अर्थशास्त्र में ही नहीं, आप इनफैक्ट ये नीति शास्त्र है, इवन फॉर दैट मैटर अपना शकुंतला, ये सब ऐसे कहानियों में है। ये छोटे मोटे कॉन्वर्सेशंस इधर उधर होते हैं, राजा कोई बात कर रहा है ऐसे, या फिर भीष्म पर्व में भीष्म युधिष्ठिर से बात करता है, राज कैसे चलाना है, ये सब ऐसे डिफरेंट पार्ट्स हमारे स्क्रिप्चर्स में इधर उधर हमको एक आइडिया आती है कि ऐसे थे नहीं हम, ये कंटेंटमेंट की आइडिया है ही नहीं हमारी। मतलब स्पिरिचुअली कंटेंट और मटेरियली कंटेंट अलग बात है, ये मैं कह रहा हूँ।
स्पिरिचुअली कंटेंट हम्म। तो हम कभी भी मटेरियली कंटेंट होने का कभी ये था ही नहीं क्योंकि एक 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 स्ट्रेन है ना कि यार मटेरियलिज्म खराब चीज है।
मुझे नहीं, बिल्कुल एक्सेसिव मटेरियलिज्म खराब चीज़ है, मटेरियलिज्म में कोई बात नहीं, प्रॉब्लम नहीं है। और मैं मैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये ही था, मैं कह रहा हूँ कि मैं वो नैरेटिव ऑफ कंटेनमेंट को चैलेंज करना चाहता हूँ ये आइडिया डाल के कि शायद ऐसे नहीं था, अभी हम ऐसे देख रहे हैं गांधी के बाद।
हम्म।
आ, इस पर रिसर्च करना करना बाकी है अभी, मुझे पता नहीं, मैं एक आइडिया डाल रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि मुझे नहीं, क्योंकि यार इंसान इंसान होता है। यूरोप में भी मौसम अच्छा है ये सब, वहाँ पे कंटेंट नहीं थे क्या लोग? तो वहाँ से यहाँ क्यों आ गए इतना रिस्क लेके? तब भी मतलब वो क्या नाव में, वो वुडन नाव में जब कोई नेविगेशन ढंग का नहीं था, आ, इतना रिस्क लेके, इतने ओशंस क्रॉस करके ये सब क्यों आएंगे यहाँ पे इतना, है ना?
हम्म।
कंटेनमेंट नहीं था क्या वहाँ पे?
नहीं उससे पहले बल्कि चोल राज चोला चोला का भी एम्पायर का देखो तो आप
हाँ बिल्कुल, वो इंडोनेशिया मलेशिया उस तरफ गए थे ना, वो क्या कर रहे थे, ये मैं कह रहा हूँ।
हम्म।
तो ये मैं चैलेंज कर रहा हूँ, लेकिन मुझे पता नहीं पक्का कि किस वजह से।
और शिवाजी ने भी पहले का सबसे बड़ा जो काम किया वो एक नेवल फोर्स को खड़ा करने का था।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसमें जैसे इसराइल पे अगर वापस जाएं तो इसमें जैसे आपने बताया कि कैसे वहाँ के जो लेफ्ट सेकुलर लोग थे वो भी उस Zionism में बिलीव करते थे और उसको इम्प्लीमेंट किया Jewish state बना के, कोई कॉन्ट्राडिक्शन नहीं था, क्लियर था एकदम।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अगर उन एलिट्स की बात करें जो एलिट्स उस टाइम पे थे, which happen to be left leaning, but हमारे जो एलिट्स थे उस टाइम पे, जो so called founding fathers of the current republic, I won't say the nation but current republic के जो फाउंडिंग फादर्स थे वो भी वेस्टर्न एजुकेटेड थे।
हम्म
They were also plugged into the western European ideals of that education they had received.
हम्म
Similarly that was the case with Israeli elites.
Israel. हम्म
So वहाँ पे कैसे uh, उन एलिट्स का वो क्या सिस्टम था कि उन्होंने इतना अलग सोचा अपना कंसेप्शन एक स्टेट का?
नहीं देखिए, ये एक तो एक तो है उनका प्रोसिक्यूशन है, तो जितना भी आप यूनिवर्सिटी में इनको सिखाएं, लेकिन उसके बाद पकड़ के मारोगे तो बोलेंगे यार ठीक है हमें अपना ही देश चाहिए, एक तो ये है ही, है ना। दूसरी बात है कि उनकी, मैं जैसे मैं, उनको गर्व है अपने ट्रेडिशंस पे, अपने कल्चर पे। हमारे यहाँ पे वेस्टर्न होना वही एक अच्छी बात है, आपको अंग्रेजी आनी चाहिए, आपको अमेरिका जाना चाहिए, ये इसी पे हम गर्व करते हैं।
हम्म।
मैंने ऑक्सफोर्ड में जाके डिग्री ली, और एक तरीके से गलत नहीं है ये, क्योंकि इंडियन यूनिवर्सिटीज़ इतने भी क्या मशहूर नहीं है, क्योंकि उनकी क्वालिटी पे शक किया जाता है, ठीक है, अच्छा बुरा अलग बात, ये भी इस टॉपिक, ये टॉपिक नहीं है हमारा, लेकिन
हो सकता है एक टॉपिक।
लेकिन मैं क्या कह रहा हूँ कि इसीलिए हम बाहर से, बाहर के क्या एक्सपर्ट्स को मानते हैं, क्योंकि पता नहीं यहाँ पे एक्सपर्ट्स या फिर बिके हुए हों या फिर उनकी ट्रेनिंग अच्छी ना हो, क्या पता, ये इशू है ना, हमारी क्वालिटी नहीं है।
<laughs>
तो ये तो यहाँ पे वो इंडियननेस, पहले इंडियननेस की वो ये थी नहीं एक आइडिया,
हम्म। हम्म।
इंडिया काफ़ी डिवाइड था। अभी देखिए, अभी इंडिपेंडेंस से पहले एक डिवाइड था यही ना, मुगल मुगल राज कर रहे थे, मुगल को हटा के मराठास आ गए और उस मराठास को हटा के अंग्रेज़ आ गए।
हम्म।
तो जब अंग्रेज़ जा रहे थे, किनको बिठाएंगे अभी आ, ये हुकूमत करने की, किनको, ये मराठास कौन देंगे वापस? तो मराठास को देंगे तो क्या मुगल क्या करेंगे? और मुगल थे नहीं तो ठीक है, क्या पंजाब राजपूत बहुत लोग हैं, तो काफ़ी हम डाइवर्सिटी है, यूनिफाई करने के लिए क्या होगा, ये आइडिया कभी डेवलप नहीं। इसलिए मैं कहता हूँ इंडिया एज अ स्टेट हमने क्रिएट किया 47 में, लेकिन एज अ नेशन हमने क्रिएट नहीं किया। हमारे फाउंडिंग फादर्स जो थे, मतलब जो ऑफिशियली माने जाते हैं और अनऑफिशियली जो भी हैं, इन लोगों ने अच्छा काम नहीं किया इस पर, क्योंकि देखिए अभी
हम्म। ये हमारी कई बार बात हुई है, जैसे कि कि इंडिया का जो नेशन बिल्डिंग प्रोजेक्ट है, इट्स कंप्लीटली इनकम्प्लीट, लाइक उसमें बहुत काम करना बाकी है।
बिल्कुल।
So what would you propose, like क्या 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 ऐसी, मतलब अगर इसराइल का भी हम बात कर रहे हैं तो उन्होंने क्या से ऐसे नेशन बिल्डिंग की तरफ, ऐसा तो नहीं है कि एक ही दिन में स्टेट बना दिया तो नेशन भी बन गया।
बिल्कुल।
राष्ट्र एक अलग चीज है, राज्य अलग चीज है।
बिल्कुल।
तो एक राज्य एक पहला एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके तरीके से आपने Jewish state बनाया, लेकिन उस इंस्ट्रूमेंट को कैसे आपने यूज किया नेशन बिल्डिंग में, तो वो उन्होंने कैसे किया और हम ने हमको क्या करना चाहिए था पर नहीं किया।
दो तीन चीज़ें हैं। एक पहले तो उनका नेशन बिल्डिंग 48 में नहीं शुरू हुआ, उनका नेशन बिल्डिंग शुरू हुआ शायद 1870s में, लेकिन 1890s तक पक्का शुरू हुआ होगा, 50 साल पहले ही, ठीक है। क्या हुआ अब देखिए, एक रिविजनिस्ट Zionism, एक स्ट्रीम है Zionism में, आ, उनका एक यूथ मूवमेंट था बेतार। ना अभी अब बेतार में क्या ट्रेनिंग दिया जाता था?
बेताल, अच्छा,
बेतार, अंग्रेजी में स्पेलिंग होगा B E T A R, ठीक है। तो क्या क्या सिखाया जाता था ऐसे कैंप्स में? एग्रीकल्चर, क्योंकि अब अभी पोलैंड में फॉर एग्जांपल आप बेतार का ट्रेनिंग ले रहे हो तो आपको तब पैलेस्टाइन हुआ था, हुआ करता था। बिफोर 48 में पैलेस्टाइन कहता हूँ उसको, आफ्टर 48 Israel कहता हूँ, क्योंकि उसका उस एरिया का नाम वो था, है ना।
I thought there is no Palestine, no such thing as.
Palestine geographic location है, कभी देश नहीं था, लेकिन जियोग्राफिक लोकेशन है, मैंडेट ऑफ पैलेस्टाइन।
अच्छा।
और पैलेस्टाइन मतलब कि आज का जॉर्डन, ये सब पैलेस्टाइन में ही आता था ना, जो भी है।
हम्म।
आ, तो इनका आइडिया था कि यहाँ पे ट्रेनिंग देके हम, हम हमें इनको इवेंचुअली पैलेस्टाइन भेजना है और वहाँ पे कुछ करना है। वहाँ क्या करना है? एग्रीकल्चर, एक और security, मिलिट्री, तो फिजिकल एक्सरसाइजेस, ये सब डिफेंस के लिए।
हम्म।
उसके बाद ये लोग सिखाते थे जियोग्राफी, बाइबल में से स्टोरीज निकाल के बोलते थे देखो ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, मोसेस ने ये किया, जोशुआ ने ये किया, सैमसन का की कहानी ये है, जो भी है, ये कहाँ हुआ था। आज मॉडर्न डे ये पैलेस्टाइन में ये जगह कहाँ है, तो ये होता। और उसके अब जैसे जूइश इमिग्रेशन बढ़ा 1950, 1920s, 1930s में, यहाँ इनकी फील्ड ट्रिप्स थी। यदियात हाआरेट्स हिब्रू में कहते हैं, it is to know the land, translation होता है, to know the land. Schools trips करते थे पूरे आ, क्या Israel में। अभी
Haaretz.
हारेट्स नहीं, हारेट्स क्या, यदियात हाआरेट्स, To know the land,
You said some. Okay. There is some newspaper by that name.
yes, it's called the land, Haaretz. लेकिन जो भी ये स्कूल ट्रिप्स थे, uh, इनको वहाँ के प्लांट्स, वहाँ के फ्लावर्स, वहाँ के एनिमल्स, uh, वहाँ का जियोग्राफी, नदियाँ, रेगिस्तान, जो भी है, वादीज, ऑल दीज थिंग्स, ये सिखाया जाता था। और वहाँ के वो एंशिएंट रूइंस थे, उस पर उस पर पढ़ाया जाता, वो, उनको वहाँ के स्टोरीज बाइबल से।
और ये कौन कर रहा था ये सब?
जूइश कम्युनिटी यीशु में थे, Yishuv is the Jewish community Palestine में।
But they were in contact with uh, all the community members across Europe, even US.
Contact था, ऑफ कोर्स कॉन्टैक्ट तो था पक्का, लेकिन और वहाँ आते थे तो बच्चों को स्कूल डालना, स्कूल में डालना है तो स्कूल स्कूल जाएंगे तो ये टीचर्स करेंगे।
Hmm.
ऐसे नहीं कि यहाँ प्लान है कि हाँ मेरा बेटा वहाँ जाएगा ये सीखने के लिए, ऐसा नहीं था। हमें अभी अलिया, अलिया मतलब पैलेस्टाइन आना है <clears throat> तो अलिया करेंगे जर्मनी से, पोलैंड से, जहाँ से भी। यहाँ आके बच्चों को स्कूल चाहिए, स्कूल में भर्ती करेंगे। स्कूल ट्रिप्स में ये सब सिखाया जाता था। तो एक sense of geography, sense of unity थी।
So राष्ट्र जो है वो राज्य से पहले ही शुरू हुआ।
बिल्कुल, एब्सोल्युटली। बिना नेशन आप स्टेट नहीं कर सकते, नहीं तो यही प्रॉब्लम हो जाएगा। वो क्या कि नेशनल फैब्रिक नहीं बनेगा to hold the state together, ये प्रॉब्लम है।
हम्म।
तो हमारे यहाँ पे कुछ नहीं है। आप देखिए नॉर्थ में जाके चोलास कौन है पूछेंगे, किसी को पता नहीं है। आप नॉर्थ का कोई महाराजा हो पंजाब में जो भी, साउथ में पूछेंगे कोई पता नहीं। इनफैक्ट ये कर्नाटक में आप, आप चोलास के बारे में बात करोगे शायद उनको पता नहीं होगा, साउथ में ही पता नहीं होगा, नॉर्थ छोड़िए। ये प्रॉब्लम है India में। हमारी history सिलेबस, जब मैं India में पढ़ता था, वो क्या half of eighth ninth tenth में बेसिकली uh, मुझे एक ही चीज़ पता है 1857 से शुरू होती है history बस अंटिल 1947 उससे पहले कुछ नहीं हुआ उसके बाद में कुछ नहीं हुआ। ऐसे क्या history पढ़ाओगे? और हमारी history इतनी uh, लंबी है इतनी इंटरेस्टिंग है इतनी uh, क्या कहते हैं रिच है। डाइवर्सिटी मतलब not just I don't mean in term philosophically but also in terms of kings architecture aesthetics बहुत चीज़ें हैं। कुछ नहीं पढ़ा मैंने। जो भी मुझे पता है मैंने खुद पढ़ा है बाहर। इसलिए मैं कहता हूँ मेरी इंडियन history इतनी अच्छी नहीं है।
हम्म।
लेकिन Israel में ऐसा नहीं था क्लियर उनका प्रोजेक्ट था सिखाने का। आज तक अभी भी है। अभी भी स्कूल्स स्कूल ट्रिप्स करते हैं all over Israel not just क्या कहते हैं हिस्टोरिकल साइट्स लेकिन इवन प्लांट्स रिवर्स एक ज़मीन की पहचान होनी चाहिए अच्छी तरह। ये हमारी धरती है पूरी पूरी तरीके से पहचान होनी चाहिए। Israel में नेशनल उनका एक एक्टिविटी है हाइकिंग India में ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म।
तो एक क्या कहते हैं एक यून
It's basically in not indoctrination but एक इंट्रोडक्शन uh, कह सकते हैं कि in trying to build a sacred geography understanding in the minds of students from the uh, very basic education stage.
आ, नहीं इंडोक्ट्रिनेशन ही कह सकते हो क्योंकि स्टेट का काम है इंडोक्ट्रिनेट करने का।
Hmm.
ये ये पॉलिटिकली करेक्ट चीज़ नहीं है। लेकिन देखिए अब कोई सा भी देश में जाइए अमेरिका फ्रांस जो भी है ये थोड़ी सिखाएँगे आपको पहली दूसरी तीसरी कक्षा में कि हाँ हमारे देश ने इन लोगों को कॉन्कर किया और एंसलेव किया ऐसे नहीं सिखाएँगे। पहले आपको सिटीजन बनाएँगे नागरिक बनाएँगे। और सिटीजनशिप का एक अवेयरनेस मतलब क्या? अपने गवर्नमेंट अपनी history अपनी लैंग्वेज literature ये सब। उसके बाद यूनिवर्सिटी में क्रिटिसाइज कर सकते हैं हाँ ये गलत था वो गलत था जो भी है। लेकिन हाँ बिल्कुल।
बट एक बेसिक फ्रेमवर्क
तो India में ऐसा ये नहीं है ये मैं कह रहा हूँ।
हम्म ये एजुकेशन का तो बहुत बड़ा फेलियर रहा ही India का।
बहुत बड़ा फेलियर रहा है।
और क्या है जैसे जैसे यहाँ पे तो बहुत एक माना भी जाता है कि सिक्सटीज़ में ही शुरू हो गया था फिफ्टीज़ सिक्सटीज़ में ही कि जो लेफ़्ट का कंट्रोल है। लेफ़्ट भी नहीं कहना चाहिए मार्क्सिस्ट का जो कंट्रोल एजुकेशन पे आया which accelerated under Indira Gandhi. तो वो उसकी वजह से हम देखते हैं कि जब बीबी लाल जो अभी जिनका देहांत हुआ उन्होंने जब अयोध्या में डिगिंग किया था और उन्होंने बताया कि उन्होंने कुछ नहीं बताया बेसिकली लेफ़्ट वाले ये मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन थे वो बोलने लग गए कि वहाँ पे उनको कुछ नहीं मिला है ऐसा मंदिर का कुछ नहीं मिला है।
हम्म।
उन्होंने खुद बोला then he contradicted कि नहीं ऐसा नहीं है मेरे को ये सब मिला है तो मंदिर है वहाँ पे। Then the whole movement and all these things started तो मतलब एक हमेशा से एक स्ट्रेन रहा है जिनका डोमिनेंस रहा है history एजुकेशन को बनाने में किस तरीके की history पढ़ाई जाएगी। क्या ऐसा Israel में भी ऐसा एक वर्ग है क्या हिस्टोरियंस का या एकेडमिया में?
है लेकिन दो तीन चीज़ें हैं। इसमें क्या है कि Israel में history में
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे तो नेगेशनिज्म भी है कि मतलब ये सब कुछ हुआ नहीं था, ये तो बस राजा थे, सभी राजा ऐसे ही करते हैं, ऐसा कुछ नहीं कि हिंदू राजा था ये मुस्लिम राजा, ऐसे नहीं देखना चाहिए, सब राजा एक जैसे ही थे।
हाँ नहीं नहीं Israel में क्या है कि कि अभी Israel में जब आप ये नेगेशनिज्म जो कह रहे हो वो उनकी इतिहास पे इतना नहीं आएगा, इनके पॉलिटिक्स पे आएगा ज़्यादा, क्योंकि अभी Israel में डिवीजन कहाँ होता है वो पैलेस्टीनियंस के बारे में है ना, ये उनकी ज़मीन थी या हमारी थी, पहले तो ये उनको फोर्सिबली निकला निकला गया 1948 में, या ये लोग छोड़ के भाग गए थे अरब प्रोपागेंडा की वजह से।
हम्म। हम्म।
ये सब डिविजन्स हैं इस पर। अभी बहुत फेमस डिबेट है 1948 पे, बेनी मॉरिस ने किताब लिखी थी, इनफैक्ट उसने किताब लिखी थी 1980-81 में, आ, उसको काफ़ी अच्छी किताब है एक्चुअली, लेकिन वो वो पॉपुलर हो गई 88 89 में क्योंकि कोई लेफ्टिस्ट मीडिया ने पकड़ के उसको एकदम फैलाया, बोले भाई देखो कितने आ, लोगों को, मासूम लोगों को मारा ये वो करके, और ये डियर ये सीन ऐसे एक, एक आध इंसिडेंट्स जो हैं वॉर के टाइम पे जो जहाँ पे अत्याचार हुए थे उसको हाईलाइट करके बोला कि देखो ये हो रहा है वो हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो वो डिवाइड है Israel में, बट वो
But they were not in power कि वो वही history बुक्स जो लिख रहे हैं वही पढ़ाई जा रही है बच्चों को।
नहीं नहीं ले, ये लेकिन ये डिबेट जो है यूनिवर्सिटीज़ में हो रही है, स्कूल्स में नहीं।
हम्म।
स्कूल्स में जैसे अभी आ, जैसे कि मैंने कहा था उनके न्यूज़पेपर्स अलग होते हैं अरब्स और जूस के, मतलब they have the right if they want. Similarly इनका एजुकेशन भी अलग स्ट्रीम्स हैं, उनका नेशनल रिलीजियस स्ट्रीम है, national sort of Zionist secular जो भी स्ट्रीम है, अरब स्ट्रीम है, अरबिक स्ट्रीम। तो आप अरब इसराइली हो, मतलब अरब रूट्स हैं लेकिन इसराइली सिटीजन हो, तो आप चाहे तो आप अपने स्कूल्स में पढ़ा सकते हो। लेकिन ये स्कूल्स में इतनी डिबेट नहीं है, एक स्टैंडर्डाइज history है कि हमारा देश महान है, जैसे कि हर देश करता है। लेकिन ये डिबेट्स जो हैं पैलेस्टीनियंस के साथ क्या हो रहा है 48 में जा या फिर 54 में वॉर पे वॉर हाँ हाँ वहाँ वहाँ पे डिबेट यूनिवर्सिटीज़ में हो रही है एट हायर एजुकेशन।
नहीं, ये तो सही बात है, मतलब ये एकेडमिया में ये डिबेट्स तो होती ही रहती है, वहाँ पे तो कॉन्ट्राडिक्शन होगा ही। बट मैं तो यहाँ पे कह रहा हूँ कि जैसे हमारे जो स्कूल की टेक्स्ट बुक जो आप बता रहे हो कि हमने अठारह से उन्नीस सौ सैंतालीस से ही पढ़ा, और उससे पहले का पढ़ा उसमें भी बहुत सिंपलिस्टिक चीज़ों में एक तीन किताब अगर history की होती थी तो उसमें एक आई अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस और बाकी में पूरी history आ जाती थी।
स्कूल में हाँ हाँ, हाँ।
तो इस तरीके से।
और कई लोगों से कई लोगों से मैं बात की है हमारे प्रीवियस जनरेशन से, कहते थे कि हाँ देखिए किताब में पचास पेज मुगल्स पे होगा, एक पेज शिवाजी पे, आधा पेज होयसला चोला सब कुल मिला के ऐसे होता है।
हम्म।
तो ये भी एक क्या कहते हैं प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ये भी प्रॉब्लम है।
हम्म।
तो ये आप history देखिए, India में history की आर्ट्स की वैल्यू नहीं होती, सबको इंजीनियर बनना है, है ना।
यही प्रॉब्लम है क्योंकि history एक एकदम इतिहास एकदम फंडामेंटल है नेशन बिल्डिंग के लिए, अपनी पहचान के लिए ये सब। Israel में यही था। हाँ, माना कि 1948 में Israel एकदम बैंकरप्ट, पुअर, गरीब देश था, ठीक है, लेकिन तब भी लोग history सीखते थे, ऐसे नहीं कि हाँ, सबको इंजीनियर बनना है।
हम्म।
उस टाइम पे भी इंजीनियर डॉक्टर थे और उस टाइम पे ये हिस्टोरियंस थे, आर्टिस्ट थे, literature लिटरेटर्स थे, नॉवलिस्ट, ये सब। तो सोसाइटी की पूरी तरह से ऑलराउंड डेवलप थी। इंडियन सोसाइटी ऑलराउंड डेवलप नहीं है। इतना फोकस है स्टेम पे क्योंकि स्टेम शॉर्ट टर्म रिजल्ट्स देगा, ठीक है, बट एट व्हाट प्राइस? आप एक चीज़ पाओगे तो दूसरे कुछ और खोओगे। India में हम खो रहे हैं ये। हमारे यहाँ पे कौन history करता है? कोई नहीं।
हम्म।
जो भी history है, मतलब जो भी आजकल किताबें आ रहे हैं जो हमारे मेन स्ट्रीम नैरेटिव्स को चैलेंज कर रहे हैं, कोई हिस्टोरियन तो नहीं है, कोई इकोनॉमिस्ट है, कोई लॉयर है, कोई इंजीनियर है, यहीं से चैलेंज आ रहा है। ये एकेडमिक लेवल पे चैलेंज नहीं है, लेकिन ये लोग अच्छे सवाल कर रहे हैं, उसका प्रॉपर एकेडमिक तरीके से जवाब देना है तो हमें हिस्टोरियंस प्रोड्यूस करने चाहिए जो प्रॉपर रिसर्च करके ये सवाल आंसर करेंगे।
हम्म। ये एक एजुकेशन का हो गया जो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एक नेशन बिल्डिंग प्रोजेक्ट में। इसके अलावा क्या क्या हुआ जो Israel में जो ठीक हुआ, जो हमने गलत किया?
नहीं देखिए, एक तो है लैंग्वेज। लोग कहते हैं India बड़ा देश है, Israel छोटा देश है। देखिए अब हाँ, लेकिन उससे क्या होता है, देखिए Israel में दस लोग हैं फॉर एग्जांपल और एक टीचर है, ठीक है।
हाँ, ये हमेशा आता है।
India में सौ लोग हैं तो दस टीचर होंगे, मतलब दस टीचर, Israel में दस टीचर हो ही नहीं सकते क्योंकि है ही दस लोग। तो प्रोपोर्शनली कर सकते हैं ना, बड़ा देश हुआ तो क्या हुआ, कर सकते हैं, लेकिन नहीं करते हैं हम। एजुकेशन हमने कभी प्रायोरिटाइज नहीं किया।
हम्म।
अब Nehru को क्रेडिट देते हैं, आईआईटी बनाया, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमें स्कूल पूरा निग्लेक्ट किया। आईआईटी में घुसने की औकात नहीं है <laughs> क्योंकि स्कूल्स अच्छे नहीं है।
हम्म।
और देखिए अभी भी जो आईआईटी में जाते हैं ये सब कैसे जाते हैं, स्कूल के दम पे नहीं, ये अपने कोचिंग क्लासेस के दम पे, ब्रिलियंट्स, अग्रवाल सब।
हम्म।
और ये एक आर्टिफिशियल डिवाइड भी लाता है क्योंकि आपके पास पैसे नहीं है ऐसे क्लासेस में भर्ती होने की, तो आपका चांस नहीं है आजकल आईआईटी में जाने का, अनलेस आप कोई जीनियस हो ऑफ कोर्स।
हम्म।
क्योंकि हमारे
तो एक लैंग्वेज एक दूसरा हो गया।
एक हाँ, लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि history भी इंपॉर्टेंट है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं कहूँगा।
हम्म।
um, दूसरी बाकी हमने ऑलरेडी कवर की है, एक सेंस ऑफ कम्युनिटी थी इनकी, आ, हमारे यहाँ पे किसी ने डेवलप नहीं की, और और करने की इतनी, इतनी मुश्किल नहीं है India में डेवलप करने की, लेकिन हम क्या करते हैं, हम फोकस करते हैं हमें डिवाइड क्या करता है ऑलवेज, वहाँ पे इतना ये नहीं है।
हम्म।
अभी किसी एक टॉपिक पे आ गया तो डिवाइड करेंगे, लेकिन ये नहीं।
हम्म।
देखिए अभी Israel में जैसे लेफ्ट और राइट ही कहता हूँ, ठीक है, एक बहुत फेमस एग्जांपल है, बहुत एग्जांपल्स हैं, लेकिन एक मैं दूंगा आपको। ये 1976 में एक प्लेन हाईजैक हुआ था, एयर फ्रांस एंटेबे ले गए थे उगांडा में। तो हाँ, मूवी बनी है, मूवी मत देखिए बट वो बेकार है।
काफ़ी मूवीज भी बनी है इसमें।
लेकिन उसमें आप डॉक्यूमेंट्स पढ़ोगे, history पढ़ोगे उसकी, तो वहाँ पे तब एक लेफ्ट लेफ्ट माना जाएगा, लेफ्ट गवर्नमेंट था जो भी है, तो उसने बोला कि हाँ ठीक है, हम एक मिलिट्री एक्शन प्लान करना है। तो राइट विंग वाले ऑपोजिशन को बुलाते हैं, तो राइट विंग वाले बोलता है देखिए भाई जूस खतरे में है, हम आपके साथ हैं, ऑपोजिशन को गोली मारो, कोई ऑपोजिशन को कुछ नहीं है, जूस हम खतरे में है, बस खत्म कहानी। ये यूनिटी है। इंडिया में ऐसा नहीं है। यहाँ पे हम सोचते हैं कैसे अलग हो सकते हैं, ये बंगाली है, हम कर्नाटका से हैं, अच्छा कर्नाटक में, लेकिन ये नॉर्थ का है, ये साउथ का है, अच्छा साउथ का है लेकिन ये दक्षिण कन्नड़ का है, ये उत्तर कन्नड़ का है, अच्छा वो भी है तो लेकिन वो जैन है <laughs> हिंदू। हमें डिवाइड करने पे इतने तुले हुए हैं। वो वहाँ पे ऐसे नहीं कि डिविजन्स नहीं है, लेकिन उनको पता है डिविजन्स कहाँ छोड़ने चाहिए, कहाँ एक होना चाहिए और कहाँ डिवीजन कर सकते हैं।
हम्म।
यही हर फैमिली अंदर बहुत झगड़ती है बहुत चीज़ों पे, फाइनेंसेस पे, स्कूल पे, कुछ खरीदारी, बहुत डिवाइड हो सकता है, खाने पे जो भी है, ठीक है, लेकिन बाहर एक होते हैं ना। ये मैं कह रहा हूँ, ये हमारे हमारे यहाँ पे लोगों को ये यूनिटी की बात पता ही नहीं लगता है मुझे।
तो ये इस या कहा कि ये भी एक नेशन बिल्डिंग का फेलियर ही कहा जाएगा, या एक आ, ये कह सकते हैं कि religion का भी फेलियर है।
हाँ बिल्कुल नहीं, मैं कहूँ नेशन बिल्डिंग का फेलियर है, क्योंकि देखिए अब अब history क्लासेस में फॉर एग्जांपल आप ब्रह्मो समाज आ, के बारे में पढ़ा होगे फॉर एग्जांपल, और होयसलास के बारे में पढ़ा होगे, और आप राजपूत के बारे में पढ़ा होगे, तो स्कूल में पढ़ाया जाएगा कि ये सब हमारे देश के ही हैं, not like कि हाँ वो हाँ था कोई नॉर्थ में एक बंदा या साउथ में कोई, ऐसा ऐसा नहीं, ये हमारे ही लोग हैं, हमारे एंसेस्टर्स हैं, हमारी ट्रेडिशंस हैं। तो एक सेंस ऑफ क्या कहते हैं कम्युनिटी, एकता आ जाएगी।
हम्म।
अगली बार किसी बंगाली से मिलोगे बोलेंगे नहीं कहाँ से पता है ईस्ट से, ऐसे ये एटीट्यूड नहीं होगा, बोलेंगे हाँ ठीक है, ट्रेडिशन थोड़ा अलग हो सकता है, भाषा तो पक्का अलग है, कपड़े अलग हैं, खाने अलग हैं, लेकिन इंडिया का है।
हम्म।
आ, कितने अभी ये, कि, ये हर कोई आजकल तमिल है, बंगाली है, कन्नडिगा है, लेकिन कोई इंडियन नहीं है, वो कहा जाता है। और मैं मानता हूँ कि ये काफ़ी हद तक करेक्ट ही है।
ये फैमिलियरिटी का भी एक वो है कॉन्सेप्ट है ना कि, कि आप जैस, जैसे फैमिलियर हो जाते हो डिफरेंट कल्चर से, you understand it, तो आप ऑफ कोर्स उतना उसको उस तरीके से नहीं देखोगे। अब इंडिया में जैसे बोला जाता है कि हम यूनाइटेड नहीं हैं, क्योंकि एक तो ये बात है कि अलग अलग ऐसा नहीं था, इतना मोबिलिटी थी नहीं सौ साल पहले भी, तो वो कॉन्सेप्ट इतना है नहीं।
हम्म।
दूसरा ये कि एक बहुत बड़ा ब्लेम जो लगाया जाता है वो इंटरकास्ट मैरिज जो नहीं होता था, वो एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट है कि इसकी वजह से मतलब within the region also that you see the other person as an other person, मतलब वो एक हिंदूनेस का भी कॉन्सेप्ट उतना नहीं है, and a big factor is because of intercaste, वो होता नहीं है।
हम्म। ji. हम्म। हम्म।
अभी शुरू हो गया है, बहुत सारा अभी हो गया है, बट क्या वो भी एक ऐसा है, या वहाँ पे भी इसराइल में भी ऐसा ही होता है कि ग्रुप्स हैं वो they don't marry within you know each other, ऐसा कुछ है, and still there is some kind of unity?
हाँ। Groups ऐसे नहीं है। देखिए मैं अभी वहाँ दो तीन साल से हूँ और काफ़ी बार मैं इसराइल जा चुका हूँ, अभी तीन साल से मैं वहाँ रह रहा हूँ। ग्रुप्स तो बहुत हैं, लेकिन ऐसे हम एक दूसरे से शादी नहीं करेंगे ऐसा कोई ग्रुप नहीं है। मतलब
Because that that is where the real test some people say comes कि that like how much you are
in fact मैं वो Israel में मैं कहूँगा कि कोई एक ही ग्रुप का कोई बचा नहीं है। अब किसी भी मेरा मेरे जहाँ पे वहाँ मेरे कलीग्स हैं, मेरे दोस्त हैं, जो भी हैं, किसी को भी देखे, आपके पेरेंट्स कहाँ से हैं? नहीं, my mother is from Lithuania, my father is from Algeria. मैंने बाप रे ठीक है। किसी और से पूछो, नहीं my mother is from Iraq, my father is from England. अच्छा ठीक है।
hmm
कोई एकदम क्या कहते हैं एक ही ग्रुप से रहा नहीं होगा अभी इसराइल में, इतना मिक्स हुआ है, ये डिवीजन नहीं है इनका।
hmm
शायद हाँ एक आध हो सकता है डिवीजन, डिवीजन है नहीं, लेकिन हाँ कोई जो काफ़ी religion जो सीरियसली लेते हैं कह सकते हैं हाँ देखो मैं ऑर्थोडॉक्स जो हूँ, ये रिफॉर्म जो है, ये नहीं बनेगी, हो सकता है, लेकिन ऐसे बहुत कम लोग हैं।
हम्म
इनफैक्ट कई लोग हैं इसराइल में जो जूज हैं वो इसराइली अरब से शादी भी करेंगे, इसराइली है बस ख़त्म कहानी उन लोगों के लिए, वो माइनॉरिटी में है लेकिन है।
सेक्युलर लोग।
हाँ बिल्कुल, नहीं सेक्युलर नहीं, मतलब वो खुद ट्रेडिशनल है।
हम्म
इनफैक्ट एक बहुत फेमस केस हुआ था, फौदा टीवी सीरीज आपने सुना होगा, उस उसमें से एक कैरेक्टर है, आ, उसका नाम मैं भूल गया अभी, साखी लेवी आई थिंक, उसने आ, एक अरब जर्नलिस्ट से शादी की इसराइली, और वो उसका एक इंटरव्यू आता है, बोले कि यार मेरे मेरे पति जू हैं, उसका अरबिक मेरे से भी अच्छा है <laughs> मेरा मातृभाषा अरबिक है, लेकिन उसकी अरबिक इतनी अच्छी है, इतनी खूबसूरत है कि मेरी मम्मी उससे ज़्यादा इंप्रेस हुई मेरे से भी।
हाँ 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 देखा भी है। हम्म
मैं ये कह रहा हूँ कि वहाँ पे इसराइली है, कई लोगों को ये भी है, हाँ उसका कई कई लोग बोलते हैं अरे आपने इनसे शादी कैसे की, बट हाँ ऐसे, ऐसे होगा, लेकिन उसका कोई एक कम्युनल मूवमेंट नहीं है ऐसे कि ऐसे नहीं करना चाहिए करके। और यहाँ पे मैंने भी देखा है कि देखिए अभी बैंगलोर में फॉर एग्जांपल बहुत नॉर्थ से आते हैं लोग, और जो लोग यहाँ रहते हैं बहुत टाइम से, तीन चार पाँच छः सात साल जो भी है, एक फेमिलियरिटी बन जाती है। और पहले क्या था नॉर्थ में सब महाराष्ट्र और साउथ मतलब मद्रास हो गया ना, वो कम हो जाता है सडनली।
हम्म
बोला हाँ अच्छा ये आंध्रा है, ये केरल है, ये तमिलनाडु है, ये पहचान जाते हैं उन खाना, बिल्कुल फैमिलियरिटी बहुत इम्प्रूव, बहुत नेसेसरी है।
हाँ इसलिए मैंने कहा ना कि फैमिलियरिटी एक बार आ जाती है।
इसलिए मैं कह रहा हूँ स्कूल ट्रिप्स इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री तो है ही, स्कूल ट्रिप्स भी इंपॉर्टेंट है। और इंडिया इतना बड़ा देश है, खुद को ट्रैवल करना चाहिए, एक तीर्थ यात्रा लेनी चाहिए इंडिया में।
हम्म। हम्म फाइनेंस करना चाहिए सरकार को।
स्कूल ट्रिप्स के जरिए कर सकते हैं।
भारत जोड़ो यात्रा करके कुछ प्रोग्राम चलाना चाहिए।
नहीं स्कूल ट्रिप्स के देखिए अभी इसराइल में क्या कि हमारा हर सेमेस्टर एक ट्रिप होता है, इंक्लूडिंग कॉलेज में, ठीक है। तो मैं क्या ऐसे ही अभी हर सेमेस्टर नहीं, चलो हर साल एक स्कूल ट्रिप किया, हाफ फाइनेंस्ड बाय क्या कहते हैं individual and half finance by government, कुछ ऐसे किया। और लेकिन यात्रा मतलब कहाँ, अजमेर से जयपुर नहीं, अजमेर से तिरुपति या फिर मद्रास से कलकत्ता, ऐसे कुछ, मतलब अलग जगह कंप्लीटली, या फिर नॉर्थ ईस्ट सेक्टर को यूनिफाई करना, ये आप मणिपुर ले जाइए इनको, ऐसे एक फेमिलियरिटी हो जाएगी, अपने आप ये प्रॉब्लम्स सॉल्व हो सकते हैं।
हम्म हम्म।
एक और चीज़ है, देखिए अभी अमेरिकन जूस को बिकॉज दे आर जूइश, उनको एक इसराइल के साथ एक, uh, एक बंधन बनाने के लिए एक तगलीत करके एक प्रोग्राम है, बर्थ राइट, तो वो एक इसराइली गवर्नमेंट फंड करती है through donations, not pure, not Israeli government का पैसा है, लेकिन प्राइवेट डोनेशंस भी हैं इसमें।
हम्म।
दस दिन के लिए अमेरिका से या दुनिया से जो भी है जूस को ले आते हैं इसराइल, और इसराइल का जो मैं बोला था ना टूर, ये क्या कहते हैं इनका हिस्टोरिकल टूर, इनका नेचर टूर, ये सब दिखाते हैं और बेच बेचते हैं वापस, क्योंकि उनको भी एक आइडिया हो जाए, क्योंकि आप अमेरिकन हो लेकिन आप जूइश हो, ये मैं कह रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
तो इंडिया में फॉरगेट की यू नो विलायती जूस, विलायती हिंदूज को टूर देने की, इंडियन स्टूडेंट्स को ही हम ऐसे कुछ ये नहीं कर रहे हैं।
हम्म। और ये बात भी आती है ना, जैसे मान लीजिए कुछ यूरोप में हो रहा है या कुछ यूएस में कुछ डिस्क्रिमिनेशन हुआ या ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ जो जूस के साथ किसी ने कुछ गलत किया, हेट क्राइम है, वो सीधा एम्पलीफाई भी होता है और सीधा गवर्नमेंट ऑफिशियल रिस्पॉन्स में दैट दैट इज रिकॉर्डेड एंड दे से कि you have to protect Jewish people whether they are their citizens does not matter, right.
एम्पलीफाई हो जाता है, एम्पलीफाई हो जाता है, बिल्कुल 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 बिल्कुल।
यहाँ पे क्या है, जैसे अभी यूके में जैसे राइट्स हुए तो वो they will say Indian nationals, ऐसे ऐसे बोलना चाहिए, पीपल ऑफ इंडियन ओरिजिन।
अभी हम्म। हाँ।
पहले तो साउथ एशिया बोलते थे, अब तो कम से कम वो थोड़ा कम हुआ है।
हाँ। नहीं, ये क्या कि रिपोर्टिंग में भी इतना अच्छा नहीं है अभी, क्योंकि आप साउथ एशियन कॉन्टिनेंट से सब सब कॉन्टिनेंट से ऐसे कुछ बोलोगे तो पूरा मिक्स हो जाता है।
हम्म।
क्लियर है लेस्टर में क्या कौन ग्रुप्स थे उसमें स,
हम्म। उसमें तो बोल ही नहीं सकते साउथ एशियन, क्योंकि परपेट्रेटर और विक्टिम एक ही।
हाँ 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 ये तो हाँ ये तो तो ये क्लैरिफाई करने की ज़रूरत है। और फॉरेन प्रेस, देखिए फॉरेन प्रेस नहीं कर रहा है, कर सकते हैं, हाँ कर सकते हैं शायद, लेकिन नहीं कर रहा है, तो हम क्या कर रहे हैं? हमारे यहाँ पे प्रेस क्या कर रही है, अटेंशन नहीं कर रही है।
हम्म।
लेकिन जहाँ तक मैंने सुना, मैंने कि लेस्टर के बारे में इंडियन गवर्नमेंट ने इंग्लिश गवर्नमेंट को सवाल किया क्या हो रहा है यहाँ पे, तो इम्प्रूव हो रहा है, ऐसे नहीं कि कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन बहुत, हाँ लेकिन क्या है कि धीरे हो रहा है।
हम्म। नहीं नहीं नहीं, इम्प्रूवमेंट तो बहुत है।
और दूसरी बात है कि आजकल की आजकल की पीढ़ी काफ़ी इम्पेशेंट है, इन लोगों को सब कल चाहिए था। ये बुरी बात नहीं है, इम्प्रूवमेंट चाहिए, तो दिस इज अ good sign.
अच्छा है ना, वो कंटेंटमेंट नहीं है अब।
हाँ बिल्कुल।
<laughs> आ, इसमें इसराइल की अगर बात करते हैं तो एक बहुत ही आ, जैसे हमारे हिस्ट्री में सावरकर का जो स्थान है, हाँ, Hindutva का जो कंसेप्शन है, उसी तरीके से इसराइल में एक व्यक्ति हैं जाबोतिंस्की, शायद अगर मैं प्रोनाउंस ठीक कर रहा हूँ तो, तो उनका जो ट्रीटमेंट है हिस्ट्री में, जूविश हिस्ट्री में, इजरायली हिस्ट्री में, वो कहीं ना कहीं पैरेलल्स दिखते हैं सावरकर के साथ।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो उनका ट्रीटमेंट है in the main main stream history historians हो चाहे सोसाइटी भी हो वो और इंडिया में जो सावरकर का ट्रीटमेंट है अभी तक अब सोसाइटी में तो ठीक है काफ़ी popular as a revolutionary figure उनको माना जाता है but not as a Hindutva icon.
हम्म। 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 हम्म।
अभी मतलब अभी पाँच छः साल से हम वो बातें करने लगे हैं नहीं तो उससे पहले तो यही था कि हाँ काला पानी में इन्होंने इतना वो स्ट्रगल किया और वहाँ से फ्रांस में से जब उनको ला रहे थे तो वो तैर के बाहर आ गए थे जब उनको पकड़ा था।
हाँ। हम्म
तो इस तरीके से एक as a revolutionary only but यहाँ पे एक आइडियोलॉजिकल फिगर फिगर हेड है जबोटिंस्की Israel में।
हम्म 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 हम्म
वो ट्रीटमेंट आप देखते हैं इंडिया में देखते हैं बहुत अंतर लगता है।
हम्म। देखिए पहले तो जिस तरीके से सावरकर को डीमनाइज किया गया है इंडिया में ऐसे जबोटिंस्की का हाल नहीं है।
हम्म।
ऑफ कोर्स कई लोग हैं जो आज तक जबोटिंस्की को काफ़ी अपोज करते हैं लेकिन उनमें से कई लोगों को पता नहीं जबोटिंस्की ने क्या लिखा है एक्चुअली एक तो ये है जैसे कि सावरकर के बारे में लोग नहीं कई लोग हैं जो पता है फिर भी अपोज करते हैं। ठीक है डिसएग्रीमेंट्स तो होते हैं वो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन उसकी इतनी डिमोनाइजेशन नहीं होती जितनी सावरकर की हुई है।
हम्म।
तो ये तो बहुत बड़ा डिफरेंस है। आ, इंडिया और Israel में पब्लिक रिएक्शन इन व्यक्तियों के आ, साथ। आ, लेकिन एक है उन, उन, लोग कहते हैं कि उनकी आइडियोलॉजी काफ़ी मिलती जुलती है। हाँ ठीक है लेकिन एक और इंटरेस्टिंग बात है जो मैं पॉइंट आउट करना चाहूँगा कि एक सिमिलैरिटी है कि दोनों बिल्कुल बेकार थे लॉजिस्टिक्स के बारे में और प्रैक्टिकल इश्यूज के बारे में।
हम्म।
जबोटिंस्की भी इंटेलेक्चुअल था आइडियोलॉग था अच्छे आइडियाज लिखता था ठीक है मतलब थॉट प्रोवोकिंग एग्री या ना हो ठीक है लेकिन थॉट प्रोवोकिंग आइडिया से ठीक है लेकिन उसने किया क्या? कुछ नहीं। प्रैक्टिकली ऑन द ग्राउंड क्या कर रहा है? कुछ नहीं। इसीलिए वो वो मार खा गए एंड में। ऐसे नहीं कि उसका कोई सपोर्टर नहीं था लेकिन Ben Gurion एकदम केपेबल लीडर था मतलब ऑन द ग्राउंड Ben Gurion इतना क्या कहते हैं एक ओसीडी किस्म का बंदा था कि उसे पता था जब इंडिपेंडेंस टाइम पे आ गया अभी पता था कि अरब्स के साथ वॉर होगा उसको पता था कि ओके ये हमारे security बेसिस हैं और हर बेस पे कितने सोल्जर्स हैं कितने बुलेट्स हैं कितने बंदूकें हैं किस तरीके के बंदूकें हैं रिवॉल्वर राइफल वो इतनी इतनी डिटेल तरीके से उसके नोट से डायरी में आप देख सकते हो Israel में।
हम्म।
तो इस तरह से प्लानिंग करोगे आप वॉर के बारे में या पॉलिटिक्स के बारे में राजनीति जो भी है ठीक है तो ऑब्वियसली आप जीतोगे। आपकी आइडियाज जितनी भी अच्छी हो बुरी हो जो भी है ये लॉजिस्टिक्स जंग जीतेगा ये। और जबोटिंस्की इसमें बिल्कुल बेकार था। और आप इंडिया में देखिए अभी सावरकर ही नहीं लेकिन इनकी हमारी पूरी पूरी क्या कहते हैं राइट विंग के प्रेडेसेसर्स गोल गोलवलकर हो या हिंदू महासभा ये क्या श्याम प्रसाद मुखर्जी जो भी हैं, तिलक जो भी हैं, ये लोग ऑपरेशनली इतने साउंड नहीं थे। ऑपरेशनली इनको कुछ ज़्यादा करना नहीं आता था, ये यही मार खा गए। लेफ़्ट ने या कांग्रेस ने जो भी है बेटर ऑर्गेनाइजर्स थे ना। वो अगेन इसकी वजह हो सकती है, मुझे इंडियन history इतनी पता नहीं है, लेकिन वजह है वो एक्सक्यूज़ नहीं बन सकती। नहीं किया, क्यों नहीं किया? लोग और लोग कहते थे, मैं कई लोगों से पूछा भी है, बोलते नहीं यार ये बहुत मुश्किल है। मुश, आसान चीज़ कोई भी कर सकता है, देश बनाना मुश्किल ही चीज़ है।
लेकिन ये भी एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है ना कि एक सावरकर लाइक फिगर वो Hindutva जो वो कहते थे कि हिंदुइज्म से भी कुछ ना कुछ प्लस है, ठीक है, Hindu Hinduism is a small part of Hindutva, लेकिन एक तरफ वो हैं और एक तरफ गांधी हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
गांधी जो हैं पूरे सोसाइटी के जो मासेस का जो इमेजिनेशन है, he is able to capture it using Hindu symbolism, but Savarkar वो नहीं कर पाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। एक तो है, एक हर बंदे की अपनी एक करिश्मा।
बल्कि अगर ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेंथ पे बात करें तो सावरकर बहुत उसमें अच्छे थे।
हाँ।
उन्होंने जो इतनी सारी सीक्रेटिव सोसाइटीज खड़ी की, इतने सारे ऑर्गेनाइजेशंस खड़े किए, उसमें उन, उनका बहुत सही था। लेकिन उसके बाद ये फिर भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस है कि मासेस में जो अपील है वो एक जिस जिस तरह गांधी की थी वो नहीं थी।
देखिए, पहले तो सीक्रेटिव ऑर्गेनाइजेशंस में उसको ऑर्गेनाइजेशनल एबिलिटी नहीं मानूँगा। आपको मेन स्ट्रीम में काम करना चाहिए। आप चुनाव सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए नहीं जीत सकते, एक तो ये है। दूस हाँ बिल्कुल।
That's what you think.
<laughs> आ, क्योंकि लेजिटिमेसी भी चाहिए।
<laughs>
दूसरी बात है कि देखिए हर बंदे की करिश्मा हो सकती है। मुझे पता नहीं सावरकर कितने करिश्मेटिक थे नहीं थे, आ, या तिलक जो भी।
At a personal level he was very, because he could he could influence people, inspire people.
हाँ, क्योंकि और और देखिए दूसरी बात है कि अभी ये अगेन मेरी history कमज़ोर है इंडियन history, लेकिन कई लोग कहते हैं तिलक काफ़ी कास्टिस्ट था, Agarkar is a better example. ये डिविजन्स भी हो सकते हैं कि लोगों को अट्रैक्ट नहीं कर पाए। लेकिन जो भी है, the issue is कि आपको ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेंथ चाहिए, पब्लिक ये चाहिए। अभी हमें, मुझे पता नहीं क्यों कैप्चर नहीं कर पाए, लेकिन नर नहीं कर पाए ये तो है।
Hmm.
आ, और ये नाइनटीन फोर्टीज़ की बात नहीं, तब तक गांधी ने काफ़ी छीन लिया था, ठीक है। और देखिए सावरकर फॉर दैट मैटर, आप काफ़ी डिविजिव इश्यूज पे देखेंगे, कास्ट, ऐसे टेंपल एंट्री, वो काफ़ी क्या कहते हैं मॉडर्न थे। तो इंडिया को जोड़ने के लिए दिस वाज अ गुड क्या कहते हैं एक सॉर्ट ऑफ प्लेटफॉर्म।
Hmm.
ऐसे नहीं कि वो कास्टिस्ट थे कि हाँ ठीक है ब्राह्मण को ही ये करना है, डिविजन्स नहीं थे। वो बिल्कुल एक इंडियननेस पैदा करना चाहता था।
That's why he failed.
He failed. लेकिन ये मैं कह रहा हूँ कि this could be simply because
Because when you are so ahead of your time, मतलब वो आज करते तो ठीक है, that is popular thing to say now, right? लेकिन गांधी कभी उन इश्यूज पे फोकस करके कैंपेन नहीं चलाते थे।
वो डिबेट करते थे, वो पहले रिलेक्टेंट होते थे, वो उन्हीं इश्यूज पे बात करते थे जो मासिवली ऑलरेडी।
इन India में जहाँ तक मैंने देखा है आ, ऐसे बहुत क्या रिफॉर्मिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थे, ब्रह्मो समाज, आर्य समाज, थियोसॉफिकल सोसाइटी, सावरकर, कई ऐसे बहुत थे, लेकिन साथ में कभी काम नहीं किया इन लोगों ने। अपने अपने एरियाज में थे, आ, अपने इश्यूज पे थे, वो सब था, लेकिन एक कंबाइन होके नहीं हो, इसलिए ये राइट विंग के प्रेडेसेसर्स हैं वो मार खा गए, कभी कैप्चर नहीं किया।
हम्म।
अभी क्या है कि ये शुरू से करना चाहिए, ऐसा नहीं कि सडनली एक दिन उठ के चले गए हाँ यार कुछ करना चाहिए। देखिए बीजेपी देखिए अब नाइनटीन एटीज़ में शुरू हुआ था पार्टी, जनसंघ हो गई, लेकिन चुनाव जीतने में कितना टाइम लगा, स्टेबल गवर्नमेंट सिर्फ नाइन्टी एट में फॉर्म हो गया ना, इतना टाइम लगता है, अठारह साल हो गए लग गए इनको एक ऑर्गेनाइजेशन बनने में प्रॉपर प्रॉपर तरीके से। सेम वे अब सावरकर ने क्यों नहीं किया, क्योंकि उससे उससे पहले जो भी लोग कर रहे थे उसको एक प्लेटफॉर्म नहीं दिया, एक बेस नहीं दिया जहां से वो बिल्ड कर सके। और तो ये काफ़ी पहले की बात है, तो मैं एक बंदे को दोषी नहीं ठहराऊंगा क्योंकि एक बंदा पूरा ऐसा नहीं कर सकता है।
हम्म।
अब गांधी आ गए, वो कांग्रेस मशीनरी में आ गया, वो अकेला आ जाता तो क्या कर पाता मुझे पता नहीं।
हम्म। हम्म।
ये आ, क्या कहते हैं, काउंटर फैक्चुअल है, बट गांधी को कांग्रेस मशीनरी मिल गई।
हाँ, ये गांधी, हाँ। हम्म। यार एक बहुत इम्पोर्ट अच्छा क्वेश्चन था जो मैं भूल गया। हम्म, हाँ, अच्छा, ये जो Israel में आ, हम हमारे जो अभी देख रहे हैं, आप स्कूल्स में देख लीजिए, कॉलेजेस में देख लीजिए, lock stock and barrel complete copy of what's happening in the US universities and colleges.
हम्म,
जो पूरा वोक आइडियोलॉजी वहां पे चल रहा है वो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट हो रहा है, ठीक है, ऐसे कैसे कॉपी पेस्ट कर रहे हैं वही कॉरपोरेशंस में इवन वहाँ से अ, पैसे आते हैं कि you train them in this kind of sensitivities, ये अलग अलग कैंपेन्स चलते हैं स्कूल लेवल पे, एनजीओज के through, all these kind of things.
हम्म, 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 hmm,
तो Israel में भी क्या जो हमारा जो एलीट है ना, elite society that is trying to ape the West, West में भी अब यूएस क्योंकि ज़्यादा पावरफुल है, soft power that is their main currency, so वहाँ पे they are trying to copy now हमारे एलिट्स।
हम्म,
क्या उधर के एलिट्स जो हम डीरेसिनेटेड बोलते हैं यहाँ पे, क्या उधर भी अ, पहले तो नहीं थे, हमने देखा कि उन्होंने ही स्टेट का, Jewish state का स्थापना किया, लेकिन क्या आज के जो एलिट्स हैं वो भी अ, वो यूएस मेन स्ट्रीम जो टॉक्सिक एक्सपोर्ट है उनका, वोकिज्म का, जो फ्रांस के प्रेसिडेंट ने भी क्रिटिसाइज किया, अ, तो वो क्या वहां पे उसका कितना नेगेटिव इन्फ्लुएंस है या नहीं है उधर?
हम्म, हम्म, हम्म। जहाँ तक मैं, और मैं एकेडमिया में ही हूँ, मैं यूनिवर्सिटी में ही हूँ, तो मैं बता सकता हूँ जहाँ तक मैंने देखा है इन्फ्लुएंस नहीं है।
हम्म।
इनफैक्ट वहाँ पे ये वो लोगों की मजाक उड़ाते हैं और, और कुछ जहाँ तक मैंने देखा कुछ नहीं है।
अच्छा, ये प्रोनाउन का कोई गेम नहीं है वहां पे।
ऐसे नहीं कि देखिए Israel में ऑफ कोर्स गेज हैं, सब हैं, उनका गे प्राइड परेड होता है टेल अवीव में हर साल, वो सब है, लेकिन Gay pride parade about homosexual rights is completely different from wokeism, है ना? तो Israel में देयर इज कंप्लीट लाइक काफ़ी टाइम से है, ऐसे नहीं, ये नाइनटीन क्या अभी सॉरी ट्वेंटी ट्वेंटी टू या ट्वेंटी ट्वेंटी की बात नहीं है। Homosexuals have been accepted, not again of course elements होंगे जो इनसे नफरत करते हैं, पक्का ये डाउट नहीं है, लेकिन होमोसेक्सुअलिटी इज फेयरली क्या कहते हैं पार्ट ऑफ इजरायली सोसाइटी। आप हो तो कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है जितनी uh, बाकी देशों में हो सकती है, खासकर नेबरहुड में।
हम्म।
इनफैक्ट वहाँ से कई लोग जो रेफ्यूजीज आते हैं Israel में, भाग के आते हैं और रहते हैं Israel में, क्योंकि बोलते हैं कि यार मैं घर जाऊंगी तो मेरे माँ बाप ही, गवर्नमेंट को छोड़ो, पड़ोसी छोड़ो, माँ बाप ही मुझे मार सकते हैं।
हम्म।
तो कई ऐसे रेफ्यूजीज आते हैं नेबरहुड से Israel फॉर प्रोटेक्शन। लेकिन that is different from wokeism. Wokeism बिल्कुल Israel में नहीं है। एक वजह है, मुझे, मैं मानता हूँ कि इसराइलीज को, इसराइली काफ़ी प्रैक्टिकल लोग हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये काम की चीज़ पे बात करो, वो लेके क्या करना है, security कैसे चल रही है, इकोनॉमिक्स कैसे चल रहा है, हमारा स्कूल कैसे चल रहा है, चुनाव आ रहे हैं उसका क्या हो रहा है, कौन क्या कर रहा है, पानी कहाँ से आएगी, बिजली कहाँ से आएगी, एनवायरमेंटल पोल्यूशन ये वो क्या हो रहा है, हमारे बच्चे क्या पढ़ रहे हैं स्कूल में, ये सब बात करना चाहते हैं। Security खासकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है अभी, नॉट जस्ट गाज़ा और uh, क्या कहते हैं वेस्ट बैंक और लेबनान और लाइक ईरान भी एक और पॉइंट है, है ना।
हम्म हम्म।
तो इतने इंपॉर्टेंट इश्यूज जब हैं देश में, वो के लिए टाइम नहीं है, सिंपल सी बात है। India में क्या है कि हाँ, हम देखते हैं हाँ भाई स्टैनफोर्ड बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है तो उनके तरह बनना है, तो उनके तरह बनना है कैसे, नॉट बाय एकेडमिक एक्सेलेंस, लेकिन वो वो वोकिज्म कर रहे हैं, हम भी करेंगे, तो हम रॉन्ग लेसन्स ड्रॉ कर रहे हैं वेस्ट से और अमेरिका से।
हम्म।
और दूसरी बात है कि हमारे एलिट्स पूरे वहाँ जाके आधे वहाँ के हो गए, तो वही लॉजिक यहाँ लाएंगे। कई चीज़ें हैं जो इन प्रिंसिपल मैं मानता हूँ कि अमेरिका में सही कर रहे हैं, लेकिन India में पूरी तरह से अप्लाई नहीं होता है, क्योंकि इंडियन स्ट्रक्चरल रियलिटी अलग है। एक बहुत सिंपल से एग्जांपल देता हूँ मैं, अम, ये फ्री स्पीच के बारे में, ठीक है। अब मैं मानता हूँ कि वो ब्रैंडनबर्ग डेफिनेशन जो है फ्री स्पीच की, वो अच्छी है, वो होनी चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि अच्छा बेसिकली वो क्या है कि आप कुछ भी कह सकते हैं as long as you are not in like fire movie hall में, ऐसा कोई पर्टिकुलर एक कैटेगरी है एक तो जो अलाउ नहीं है, लेकिन बाकी सब कुछ भी कह सकते हो, अलाउ है बेसिकली।
भाई वो बताओ भी तो सबको पता नहीं है ना। मतलब जब तक आप वॉयलेंस को परपेचुएट नहीं करते या मतलब बढ़ाते नहीं, इंसाइट नहीं कर रहे।
बिल्कुल इंसाइट नहीं कर रहे हो, हाँ <clears throat> बिल्कुल ठीक है, इन प्रिंसिपल वो सही है, लेकिन अमेरिका में क्या है कि कुछ गड़बड़ हो जाए तो पुलिस फोर्स अच्छी स्ट्रांग है, India में नहीं है। फॉर एग्जांपल आप न्यूयॉर्क में, और न्यूयॉर्क शायद अच्छी एग्जांपल नहीं है, लेकिन साउथ यूएस साउथ ईस्ट में आप शायद से नैशविल टेनेसी ऐसे कई जगह पे जब बाइबल बेल्ट है ऐसे, वहाँ पे आप आ, सड़क के बीच में खड़े हो गए, कोई पार्क, सड़क के बीच में नहीं, पार्क में जहाँ पे कोई ट्रैफिक डिस्टर्बेंस ना हो, किसी को डिस्टर्ब नहीं कर रहे हो, आप वहाँ खड़े हो गए, शुरू हो गए, क्रिश्चियनिटी क्यों एक बुरी बात है, ये अच्छे religion नहीं है।
आपको कोई कुछ नहीं कर सकता। और किया तो पुलिस के साथ कंप्लेन करके उसको अरेस्ट करवा सकते हैं दो मिनट के अंदर अंदर।
हम्म।
इंडिया में क्या होगा कि जब तक पुलिस पहुंचेगा आपका आपका फैमिली का पूरा सेक्रीफाइस हो जाएगा। तो हमारा बिल्कुल हमारा स्ट्रक्चर क्या कहते हैं गवर्नमेंटल स्ट्रक्चर मजबूत नहीं है।
सर तन से जुदा।
आप आ, हमारे डेटाबेसेस देखिए हमारी इनफैक्ट गवर्नमेंट हम हम सोचते हैं कि कुछ काम नहीं करते विच इज़ ट्रू लेकिन <laughs> ब्यूरोक्रेसी लेकिन एक और चीज़ है कि काफ़ी अंडर स्टाफ्ड है हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री हमारी पुलिस फोर्स ऐसे।
हम्म।
तो जब इंडिया में हमारे कोर्ट्स तो बेकार ही हैं मतलब 300 साल हैं तो ठीक है कोर्ट ले जाइए किसी को नहीं तो नहीं। यूएस में क्या है कि कोर्ट जाओगे तो फटाफट केस सॉल्व हो जाएगा। ओ जे सिम्पसन ऐसे बड़े बड़े केसेस भी एक दो साल में ख़त्म होते हैं। तो, तो ऐसे केसेस यहाँ पे आपको पता है कितना टाइम लगता है। तो उनका रिड्रेसल है। इंडिया में रिड्रेसल मैकेनिज्म सिटीजन्स को पेपर पे है प्रैक्टिकली किसी को नहीं है। ठीक है? तो ये बात है। तो स्ट्रक्चरल वीकनेसेस के वजह से एक प्रिंसिपल जो मैं हंड्रेड परसेंट मानता हूँ ऐसा होना चाहिए इंडिया में नहीं हो सकता अभी। ये हमारा एक लक्ष्य होना चाहिए। हाँ दस साल में बीस साल में हमें ऐसे होना चाहिए और उसके तरफ हमें बढ़ना चाहिए लेकिन आज ऐसा नहीं हो सकता। ये मैं कह रहा हूँ कि इंडिया इंडिया में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। सोचते हैं कि वहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। कई चीज़ें हैं अमेरिका में जो मैं कहता हूँ अच्छा है अमेरिका के लिए।
हम्म।
नॉट बिकॉज़ उनका कल्चर अलग है बिकॉज़ उनकी इकोनॉमी उनकी सोसाइटी वहाँ उस मुकाम पे पहुँच गई है। हम वहाँ पहुँचे तो ये हम भी कर सकते हैं। जब तक नहीं पहुँचे ये हमारे लिए अच्छा नहीं है। इकोनॉमी में भी ये कहते हैं ना जब आपकी इकोनॉमिक पोजीशन में है आप सर्टन सेक्टर्स ला सकते हो। uh, आपकी इकोनॉमी जैसे कि अभी इंडिया में हम अभी भी लोअर लेवल में है चाइनीज़ मिडिल इनकम में मिडिल इनकम और अमेरिकन हाई इनकम में तो उनका एक इकोनॉमिक स्ट्रक्चर ही अलग है उनके प्रायोरिटीज अलग है है ना?
हम्म।
सेम वे सोसाइटी एक सिविलाइजेशनल लेवल पे भी ऐसा ही है।
हम्म।
सोसाइटल लेवल सिविलाइजेशन नहीं सोसाइटल लेवल पे कहूँगा मैं।
आपका जो पीएचडी का टाइटल है स्पेसिफिक टॉपिक क्या है?
uh, मेरा टाइटल अभी तक फिक्स नहीं किया मैंने एग्जैक्टली, लेकिन मेरा टाइट मेरा टॉपिक है मैं देख रहा हूँ ये इसराइल में जो quote and quote secular group जो है uh, उन्होंने uh, ये रिलीजियस ग्रुप्स के साथ कैसे नेगोशिएट किया और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कैसे बनाया स्टेट चलाने के लिए।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल अभी 1925 में बताया था शायद मैंने आपको 1925 में चुनाव था यीशु में रिलीजियस ग्रुप चाहते थे कि ये विमेन को वोट ना दिया जाए।
हाँ हाँ हाँ।
तो इन लोगों ने बोला सॉरी ये नहीं हो सकता ये इक्वालिटी का मामला है हम ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते छोड़ गए। लेकिन ये क्या कहते हैं जब कोशर की बात आ गई फॉर एग्जांपल शब्बात की बात आ गई उनका वीकली डे ऑफ सैटरडे इन लोगों ने बोला हाँ ठीक है, ये तो कोई बात नहीं है, आप रिलीजियस तरीके से करना चाहते हो कर सकते हैं, हम कोशर मेंटेन करेंगे। तो ये जो निगोशिएशंस हैं, हर साइड कई क्या कहते हैं एक रेड लाइन ड्रॉ करेगा इस पे हम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, इस पे हम कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। तो ये रेड लाइन्स जो हैं उससे दोनों साइड्स के रेड लाइन्स देखना चाहिए और क्या उनका मिनिमम प्रोग्राम है जो दूसरा साइड भी एक्सेप्ट करेगा, और उससे पता चलता है कि उनका आइडिया क्या है Jewish state का। क्योंकि अभी क्या है कि इंटरेस्टिंगली इतना स्कॉलरशिप हुआ है, इस टॉपिक पे नहीं हुआ। हर हर बंदा बोलता है कि Jewish state ये है, वो है, ऐसा होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, लेकिन ये जूइश है क्या? मेरा सवाल अब जूइश क्या है मुझे पता नहीं, मुझे पता नहीं किसी को पता है कि भी नहीं, लेकिन मेरा पॉइंट क्या है कि what actually happened,
The groups that matter.
law क्या है, मतलब आपने law क्या पास किया, आप Jewish state मतलब क्या आपने law पास किया कि प्रधानमंत्री जूइश ही बनेगा, है कि नहीं? नहीं, ठीक है, तो जूइश कैसे बन गया? मुझे इसका एक्चुअल एक्शन पे इंटरेस्ट है, ठीक है। एक और बात, uh, ये नेगोशिएशंस में मुझे एक uh, याद आ गया, मैं कहना चाहिए प्रीवियस क्वेश्चन के बारे में, Israel इतना स्ट्रक्चर्ड क्यों है इन जनरल? देखिए अभी हाँ यहाँ पे इंडिया में राइट विंग कहते हैं कि हमें Hindu state चाहिए, जो भी है। Hindu state है क्या किसी को पता नहीं। और कई लोग कहते हैं कि हाँ ठीक है, हमें हमारा संविधान रीराइट करना चाहिए या पीनल कोड रीराइट करना है, ठीक है, कैसे? अब
सेकंड ऑर्डर के क्वेश्चन आते ही सब इतर बितर हो जाता है।
बिल्कुल अब Israel कहते हैं कि अभी आप Jewish state बोलोगे ना, हलाखा, जूइश law हलाखा कहते हैं। नाइनटीन थर्टी सेवन में डबलिन का चीफ रैबाई था आइजक हर्ज़ॉग, ये अभी Israel का प्रेसिडेंट है, उसका आ, दादा है। उसने लिखा था Jewish state मतलब क्या, और उसने लिखा था क्या देखिए रिलीजियस law अप्लाई नहीं होगा पूरी तरीके से, हमें ये मॉडिफाई करना चाहिए। लेकिन उसने एक ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था Israel के from a religious perspective, from a Jewish perspective.
हम्म।
तो अभी क्या वो एक्सेप्ट नहीं किया 1948 में ऑब्वियसली, लेकिन क्या कि अभी कोई बोलेगा Israel में कि हाँ हमें Jewish state चाहिए, तो एक स्टार्टिंग पॉइंट तो है डिस्कशन के लिए, चलो यहाँ से शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या चेंज करना चाहिए।
हम्म।
इंडिया में ऐसा कुछ स्टार्टिंग पॉइंट ही नहीं है।
हम्म। तो कम से कम वो एक एक्सरसाइज है, वो बस हम जो अभी हमको लगता है वो सिर्फ ट्विटर और सोशल मीडिया से ही लिमिटेड है, कुछ एकेडमिक एक्सरसाइज या इवन पैम्फलेट पे भी वो काम नहीं हो रहा है, एक आइडिएशन का कि क्या होना चाहिए।
और ये एक एग्जांपल मैं दे रहा हूँ, ऐसे आठ दस और एग्जांपल है, लेकिन ये अभी जूइश history और इजरायली history पे पॉडकास्ट नहीं है एग्जैक्टली, हम कंपेयर ही कर रहे हैं इंडिया और Israel के।
जैसे हम जैसे हम नॉन नेगोशिएबल्स की बात कर रहे थे ना, तो हम ये जैसे बीफ का एक अच्छा एग्जाम्पल है, राइट।
जी। हम्म।
एक सर्वे था प्यू का कि इसमें सत्तर से बहत्तर परसेंट जितना था कि इतने लोग चाहते हैं कि हिंदूज जो चाहते हैं कि ये बैन होना चाहिए, beef should not be allowed, ठीक है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ये एक सत्तर परसेंट का है, लेकिन हम, हमारी एक आदत है कि हम तीस परसेंट पे फोकस करते हैं, लाइक सत्तर पे नहीं करेंगे, then it never becomes non negotiable.
हम्म। हम्म।
जो आपने कहा ना कि नेगोशिएशन हुआ सेक्युलर ग्रुप्स में और इसमें, तो ये ग्रुप्स का जो रखने का तरीका है कि हाँ भाई बीफ नहीं होना चाहिए, तो वो सेक्युलर साइड क्या डिबेट करेगा, तो उस तरीके से मतलब कोई भी इशू आप ले लीजिए, क्योंकि हंड्रेड परसेंट कंसेंसस तो किसी भी इशू पे नहीं होगा with in the side itself, लेकिन हमारी आदत है कि हम बीस परसेंट को तीस परसेंट को लेके बैठ जाते हैं
जी। हम्म। बिल्कुल। हाँ, देखिए अभी दूसरी बात है, देखिए इसराइल में for example non kosher products allowed हैं, नॉन कोशर रेस्टोरेंट्स हैं, पोर्क बिकता है इसराइल में, क्यों नहीं बिकेगा, ठीक है। तो आप बोलोगे यार Jewish state है, पोर्क कैसे बिकेगा? उनका बहुत स्ट्रिक्ट रेगुलेशन है इन चीज़ों पे। आप पोर्क बेच रहे हो या कोशर तरीके से नहीं कर रहे हो कुछ, तो आपका सर्टिफिकेशन नहीं मिलेगा आपको, क्लियर है, रूल्स हैं, सब है। इंडिया में अगेन स्टेट स्टेट स्ट्रक्चर हमारी इतनी वीक है ऑर्गेनाइजेशनली कि हम ऐसे, हाँ, बैन करने के बाद भी बिकेगा।
कि बैन करने के बाद भी बिकेगा।
सो, क्योंकि अभी देखिए फॉर एग्जांपल बीफ बैन की बात हो रही है, मैं मैं नहीं सोचता कि बीफ बैन करना चाहिए, लेकिन मैं सोचता हूँ कि रिस्ट्रिक्ट ज़रूर करना चाहिए, खासकर ये फॉर एग्जांपल नवरात्रि के टाइम पे, दुर्गा पूजा के टाइम पे, ऐसे टाइम्स पे जो जो भी शिवरात्रि, जो भी टाइम्स हैं जो हिंदुओं के लिए इम्पोर्टेंट है, तब तो बिल्कुल बैन करना चाहिए। और जब आप बीफ बेचोगे भी तो रिस्ट्रिक्टेड एरियाज में, ऐसे जो भी है वो डिस्कस करना पड़ेगा एग्जैक्टली कैसे करना चाहिए, रिस्ट्रिक्ट करके कर सकते हैं, प्लूरलिस्ट सोसाइटी हम रख सकते हैं, लेकिन ऐसे हम एक एक लेजिस्लेशन लाएंगे तो मैं गारंटी करता हूँ कोई कुछ नहीं फॉलो करेगा, जैसे अभी हो रहा है वैसे ही होता रहेगा। तो इसलिए क्या करते हैं, एक शॉर्टकट है सिंप्लीफाई करने के लिए, चलो भाई बैन ही कर दो, है ना, क्योंकि हमारे पब्लिक में आज तक सिविक सेंस नहीं है, अपनी चीज़ अच्छी तरीके से रखते हैं लेकिन पब्लिक चीज़ तो डिस्ट्रॉय करते हैं। So same attitude government laws laws दूसरों के लिए है, मैं एक नोट दिखा के अंदर घुस जाऊंगा लाइन में, ऑफिस में, जो भी ऐसे, तो इसी वजह से कोई कुछ फॉलो नहीं करेगा।
ये भी एक नेशन बिल्डिंग का ही फेलियर है।
वो नेशन बिल्डिंग का फेलियर नहीं कहूँगा मैं, मैं ये कहूँगा ये फेलियर है स्टेट बिल्डिंग का, क्योंकि मतलब नहीं, वो स्टेट और नेशन अलग होता है ना, स्टेट बिल्डिंग का क्योंकि देखिए आप आपका इंस्पेक्टर या मतलब फूड इंस्पेक्टर या सेफ्टी इंस्पेक्टर या पुलिस ऑफिसर ऐसे इतनी आसानी से एक सौ रुपये या पाँच सौ रुपये में बिकता है, तो आपको पहले सोचना चाहिए उसकी सैलरी क्या है कि इतनी आसानी से बिक सकता है वो, उसका ट्रेनिंग क्या है, है ना।
हाँ, स्टेट बिल्कुल।
तो ये हमें सोचना पड़ेगा। ये लो सैलरी रख के हम क्या कहते हैं, हमारी आउटगोइंग एक्सपेंसेस कम करेंगे, लेकिन उसका कॉस्ट कहीं और होगा।
हम्म। लेकिन ये तो इतनी छोटी सैलरी पे ही इतनी मारा मारी रहती है सरकारी जॉब के लिए तो।
बिल्कुल यही मैं कह रहा हूँ, यही मैं कह रहा हूँ ना, आप सैलरी कम करोगे तो आप टैलेंट अट्रैक्ट नहीं करोगे, तो ठीक कभी नहीं कर पाओगे। ये इंडिया में कॉस्ट सेंसिटिव है सब लोग, और कहते सोचते हैं कि कम दाम पे किया तो अच्छी बात है। कम दाम पे आपको कम क्वालिटी भी मिलेगी, ये आपको एडमिट करना पड़ेगा।
हम्म। Jaideep भाई, बहुत ही लंबी चर्चा हो गई है और काफ़ी अच्छा इंफॉर्मेशन भी आपने दिया। Thank you so much for another enlightening session.
थैंक यू और uh, आप हाँ और आप ये इस पे जैसे आप पढ़ रहे हैं आगे आगे और भी अभी तो शुरू ही हुआ है पीएचडी तो एक साल में शायद जब आप वापस आएंगे तो और इन डेप्थ हम इस विषय पे बात कर सकते हैं।
मुझे भी मज़ा आ गया। हम्म। जी। बिल्कुल।
Thank you so much.